हाँ जी, गुड इवनिंग। चलो कल फॉरेक्स किया, सैटरडे था इसलिए थोड़ा सा जल्दी क्लास ओवर कर दिया था। आज जो और एक रहेगा पार्ट नंबर टू और कल लास्ट पार्ट आएगा पार्ट नंबर थ्री। क्या पढ़ रहे थे? बेसिक्स वो ख़त्म किया था और ट्रायंगुलर आर्बिट्रेज भी ख़त्म किया था। अब जो है सर, अब क्या कर रहे थे हम फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट, और मैंने कहा था कि उसके बहुत सारे क्वेश्चंस हैं, तो हमने जहाँ से कल क्लास रोका था, जहाँ पर रोका था वहाँ से हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं। तो क्वेश्चन नंबर सेवनटीन से हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन देख ले क्या लिखा हुआ है क्वेश्चन नंबर सेवनटीन में। अच्छा क्वेश्चन है, ध्यान से करना बस। देखो, company is considering hedging its, और सुनो कहाँ आया है सर, एसएम का है, पीएम का है, एग्जाम में भी आया हुआ है नवंबर दो हज़ार सोलह में। देखा, company is considering hedging its foreign exchange risk. ठीक है भाई, यही तो हमको पढ़ना है। Hedge it has made a purchase first July दो हज़ार सोलह for which it has to make payment. Payment करना है हमें सिक्सटी थाउजेंड डॉलर, और पेमेंट कब करना है? इकतीस दिसंबर दो हज़ार सोलह। कोई दिक्कत नहीं आता। मतलब सर पेमेंट लगभग छह महीने बाद करना है, यस। तो प्रेजेंट एक्सचेंज रेट है एक डॉलर पैंसठ रुपए का, सिक्सटी फाइव का। पर हमें अभी के रेट से क्या लेना देना, हमें तो छह महीने बाद पेमेंट करना है। तो छह महीने बाद के लिए हम फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट करेंगे। तो फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट के लिए फॉरवर्ड रेट दे रखा है कि आपको एक डॉलर सिक्सटी फोर का पड़ेगा। ठीक, फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट कर लेंगे। पेमेंट करना बताओ भाई कितनी अच्छी बात है। आज पैंसठ का और बैंक वाला बोलता है छह महीने बाद आना, एक डॉलर सिक्सटी फोर का मिलेगा। वाह, लॉटरी लग गई अब तो। It can purchase dollar one at sixty four. ठीक है, the company will have to, ये एक समस्या, upfront premium two percent of forward amount purchase. Forward contract में आपको प्रीमियम देना पड़ा, ऐसा होता नहीं है एक्चुअल में। फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट में प्रीमियम कहां से आ गया सर? ऑप्शन थोड़ी ना है, ऑप्शन में जाता है प्रीमियम। और एक हमने डेरिवेटिव में यार अच्छे से पढ़ रखा है, forward contract over the counter होता है, इसमें कोई किसी को प्रीमियम नहीं देता। स्टॉक एक्सचेंज के थ्रू होता तो मार्जिन जाता, बोला है क्वेश्चन में तो करें। तो बैंक वाला कह रहा है जी फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट कर लीजिए, पर आपको प्रीमियम देना पड़ेगा। और प्रीमियम कितना? टू परसेंट। किसका? जो फॉरवर्ड अमाउंट परचेज करेंगे उसका। मतलब सर डॉलर सिक्सटी थाउजेंड इनटू कितने के हिसाब से परचेस करने का सोच रहे हैं, 64 और इनटू कितना परसेंट, 2%। और ठीक है प्रीमियम देना पड़ेगा, पर हमको एक बात अच्छे से पता है कि प्रीमियम कभी भी कब दिया जाता है, शुरू में, और बता भी दिया अप फ्रंट। अप फ्रंट का मतलब है आज प्रीमियम देना पड़ेगा। हमें 6 महीने बाद डॉलर खरीदना, प्रीमियम आज देना पड़ेगा, तो भाई कहां से दोगे, उसका अपॉर्चुनिटी कॉस्ट तो लेना पड़ेगा। और कॉस्ट ऑफ फंड कितना है, 12%। अपॉर्चुनिटी कॉस्ट समझ रहे हैं ना, जो पैसे मुझे 6 महीने बाद देना था वो आज देना पड़ रहा है। In the following situation compute the profit और loss the company will make if it has, अगर वो हैज कर लेती है फॉरेन एक्सचेंज, हैज कर लिया, बात हो गई कि हम 64 के हिसाब से खरीद लेंगे, पर 31 दिसंबर को रेट अगर 68 हो जाए तो क्या होगा, प्रॉफिट होगा कि लॉस होगा? अगर 62 हो जाए तो बताइए प्रॉफिट होगा कि लॉस होगा? अगर 70 हो जाए तो बताओ आपने फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट करके अच्छा किया कि बुरा किया, ये सब समझाना है, ठीक है। सबसे पहले प्रीमियम का अमाउंट निकाल लो कि आज कितना देना पड़ रहा है, तो वही मैंने इस क्वेश्चन में किया होगा। सबसे पहले मैंने क्या किया, प्रीमियम अमाउंट निकाला साठ हजार डॉलर सिक्सटी फोर के हिसाब से two percent, seventy six hundred, seventy six eight hundred. कब देना पड़ेगा प्रीमियम, आज, तो उसका अपॉर्चुनिटी कॉस्ट ले लीजिए यार, 6 महीने बाद जो पेमेंट करना था मुझे आज पेमेंट करना पड़ा मजबूरी में 7600, और उस पे 12% के हिसाब से 6 महीने का इंटरेस्ट, तो टोटल मेरा फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट जो कर रहा हूं ना उसका कॉस्ट पड़ गया 81408। ये मैंने बैंक को जाकर आज दे दिया और भूल गया, टेंशन खत्म, ये मेरा कॉस्ट है, ये मुझे वापस नहीं मिलेगा बैंक से। ठीक है सर, यहां तक कोई समस्या है क्या? नहीं। अब प्रॉफिट अगर 68 हो जाए तो, तो सोचो 68 हो गया, thank God, अच्छा हुआ कि मैंने 64 में खरीदने का कॉन्ट्रैक्ट कर लिया, अगर नहीं करता तो मुझे 68 के हिसाब से खरीदना पड़ता, तो उस हिसाब से मुझे प्रॉफिट हो गया चार रुपए एक डॉलर पे साठ हजार, तो दो लाख चालीस हजार का प्रॉफिट हो गया। लेकिन खर्च भी तो हुए उसके पीछे, कितना खर्च हुआ, ये खर्च हुआ, वो माइनस करने के बाद ये आ गया नेट प्रॉफिट। अगर सर 61 हो गया तो बर्बाद हो गया, कैसे हो गए? 64 पे खरीदने का कॉन्ट्रैक्ट किया, आपको खरीदना ही पड़ेगा, आप मना नहीं कर सकते। तो सर उस हिसाब से तो हमें दो रुपए का लॉस हुआ साठ हजार पे, 61 दो रुपए का क्यों, 62 हो गया है क्या, 62, फिर यहाँ मिसप्रिंट है तो प्लीज इसको ठीक कर लेना, ये 62 है, 62 हो गया तो दो रुपए का लॉस हो गया, और साठ एक लाख बीस हजार का ये लॉस हो गया, और ये भी तो मेरा खर्च ही है, तो टोटल मुझे लॉस हो गया इतने का।
मेरे ख्याल से अब समझाने की जरूरत नहीं। अगर 70 हो गया तो क्या हो गया, तो प्रॉफिट हो गया, ये प्रॉफिट और इसमें हेजिंग कॉस्ट माइनस हो जाएगा तो ये नेट प्रॉफिट हो जाएगा। मेरे ख्याल से अब कर लोगे, क्वेश्चन में कुछ दम नहीं है। ठीक, इस क्वेश्चन में गलती कहाँ हो सकती है? गलती बस प्लस मेरे ख्याल से नहीं हो सकती, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। आगे चल रहा है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी पे आ जाए। इस क्वेश्चन में कुछ है नहीं, पर एग्जाम में आया हुआ है नवंबर 2018 में, इसलिए मैं क्वेश्चन करवा रहा हूं। लिखा है डिजिटल एक्सपोर्टर, एक्सपोर्टर आने वाला है, एक्सपोर्ट बिल कितने डॉलर का? 5 लाख का। कब आने वाला है? 60 दिन बाद। They are worried about the following dollar value, ये तो हमको मालूम है। अभी डॉलर का प्राइस क्या चल रहा है? 75.60। अभी, अभी, अभी को बोलते हैं spot rate. The concern export consignment has been price exchange rate 75.50। Sir कहना क्या चाहते हैं? अभी रेट है 75.60, ठीक है, लेकिन जब हमने बुक किया था एक्सपोर्ट कंसाइनमेंट जब, अ, बुक किया था उस समय एक्सचेंज रेट बुक किसने पे किया था? उस समय एक्सचेंज रेट था 75.50। यहाँ कंफ्यूजन, सर स्पॉट रेट कौन सा है? स्पॉट रेट तो यही है, लेकिन जब आपने कंसाइनमेंट का जो प्राइस है उस समय जब रेट देखो तो रेट है 75.50 जब आपने कंसाइनमेंट बुक किया। फर्म बैंकर्स का 60 डेज फॉरवर्ड रेट दे रखा 75.20। आप बताओ rate of discount quoted by bank assuming 365 दिन अ ईयर। रेट अगर मैंने कहा अभी कितना है 75.60 और कितना होने वाला है 70, मतलब डॉलर कम होने वाला है, डिस्काउंट पे है डॉलर, हाँ डॉलर डिस्काउंट पे है, तो बताओ कितना परसेंटेज डिस्काउंट पे है, फॉरवर्ड डिस्काउंट मांग रहा है। गलती क्या हो सकती है, हम इसको स्पॉट रेट ले सकते हैं, स्पॉट रेट नहीं है ये, बैंकर, ये बैंकर के हिसाब से बताऊँ कि डिस्काउंट पे है कि प्रीमियम पे है, तो इसको भूल जाओ, बैंकर के हिसाब से ये चले। तो आंसर आ गया हमारा, ये तो आपको फॉर्मूला पता ही है, आंसर आ गया 3.22%। लेकिन जब वो बोलेगा कि बताइए एक्सपेक्टेड लॉस क्या होगा, operating profit if forward sale is agreed to, expected loss किसके एंगल से पूछ रहा है सर? वो एक्सपोर्टर के एंगल से पूछ रहा होगा। उस समय जिस रेट पर बुक किया था और जिस रेट फॉरवर्ड रेट ये हो गया, तो बताओ यहाँ सर एक्सपेक्टेड लॉस तो आप क्या बताते थे? आप बताते स्पॉट रेट और एक्सपेक्टेड स्पॉट रेट। यहाँ तो एक्सपेक्टेड स्पॉट रेट नहीं है, पर आपको 3 महीने बाद का, 60 दिन बाद का फॉरवर्ड रेट लेना पड़ेगा ना, 60 दिन बाद का, 60 दिन बाद का तो फॉरवर्ड रेट ये है। फिर यहाँ प्रोबेबल लॉस इन दोनों के बीच का डिफरेंस।
ठीक है जी, बस इतना ध्यान रखना। बाकी इस क्वेश्चन में और भी कुछ था, मैंने समझाया एग्जाम ओरिएंटेड बैच में कि क्या है ये रेट और ये रेट क्या है, इन दोनों में तो बहुत डिटेल में समझाया, उस पर नहीं जाना है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी कर लोगे? ट्वेंटी थ्री बड़ा क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है। और सुनो, एस एम में भी डला है, पी एम में भी डला है और एग्जाम में नवंबर दो हज़ार उन्नीस में आया हुआ। अच्छा क्वेश्चन है, सीरियसली अच्छा क्वेश्चन। इसमें थोड़ा बहुत कॉस्ट का नॉलेज चाहिए और वो आपको है, और थोड़ा बहुत क्या, इतना तो यार कॉमन सेंस। एक बार क्वेश्चन पढ़े क्या? यस, देखो, following information relates to A K C which manufacture some parts of electronic device. Export कर रहे हो आप, एक्सपोर्ट करने रहे हो मतलब आने वाला है, यूएस से डॉलर आने वाला होगा, जापान से येन आने वाला होगा, यूरोप से यूरो आने वाला होगा, और कब आने वाला है? नब्बे दिन बाद। इस बार एक करेंसी नहीं है, इस बार तीन करेंसी, तीनों जगह से पैसा आने वाला है। ठीक है, वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट दिया हुआ है, एक्सपोर्ट सेलिंग प्राइस मतलब एक यूनिट पर यूनिट है, पर एक यूनिट एक्सपोर्ट करने से एक यूनिट का जापान में प्राइस, जापान को जो एक्सपोर्ट कर रहा है येन सिक्स फिफ्टी, यूएस में डॉलर टेन पॉइंट टू थ्री और यूरो इलेवन पॉइंट नाइन नाइन। ठीक है, टोटल मिलाकर आपको मिल रहा है येन सेवेंटी एट लैक्स। इंपॉर्टेंट बात, येन मिल रहा है सेवेंटी एट लैक्स और एक यूनिट का प्राइस है येन सिक्सटी सिक्स फिफ्टी। तो क्या नंबर ऑफ यूनिट्स निकाल सकते हैं सर? जरूरत पड़ेगी कि हाँ, वेरिएबल कॉस्ट है ना यार। तो देखिए, तो seventy eight lakhs divided by six fifty, तो करीब करीब बारह हजार यूनिट्स को आप एक्सपोर्ट कर रहे हो। ऐसे इसको डिवाइड कर देना, इसको डिवाइड, नंबर ऑफ यूनिट्स आ जाएगा। क्यों निकाल रहा हूं, काम आए। फॉरेन एक्सचेंज रेट दे रखा, येन पर रुपीस, डॉलर पर रुपीस, यूरो पर रुपीस। तो बस ध्यान से काम करना, क्वेश्चन में कुछ नहीं। आ, कौन कौन सा रेट दे रखा, एक तो स्पॉट रेट दे रखा है, ठीक, थ्री मंथ फॉरवर्ड रेट दे रखा, और उस दिन का रेट दे रखा है एक्चुअल वाला, एक्चुअल स्पॉट, तीन महीने बाद एक्चुअल स्पॉट क्या हो गया। Advise AKC limited by calculating average contribution to sales ratio whether it should have has its foreign currency risk or not. अगर ये शब्द नहीं लिखे रहते और पूछता, और पूछता कि क्या करना चाहिए, फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट में एंटर कर लेना चाहिए या फिर देखो फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट में एंटर करोगे तो ये वाला रेट आएगा, अगर फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट में एंटर नहीं करते, हेजिंग नहीं करते तो ये वाला रेट आ जाता, और जिसमें मेरा कैश इनफ्लो ज्यादा आता उसको मैं एक्सेप्ट कर लेता। सिंपल सी बात, यही तो होता है। सुनो ना यार, अगर मैं कहता ये वाला पैराग्राफ नहीं लिखा होता तो मैं वही करता कि यार पैसा किसमें ज्यादा आ रहा है, हेज करे कि नहीं करे, बस इसका अलग काम करता, इसका अलग करता, इसका अलग करता और देखता कि इसमें फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट करो, इसमें मत करो, ऐसा अलग-अलग हो सकता था। लेकिन भाई साहब उन्होंने कहा आपको निकालना है कंट्रीब्यूशन टू सेल्स रेशियो, मतलब पीवी रेशियो। ऊपर क्या आएगा कंट्रीब्यूशन, नीचे क्या आएगा सेल्स। अब इसके लिए सर हमको सेल्स चाहिए, यस, और सेल्स किस में चाहिए, क्योंकि हम इंडिया के हैं तो सेल्स हमें किस में चाहिए, रुपीज में चाहिए। तो धीरे धीरे काम करेंगे इसको, धीरे धीरे किया गया। सबसे पहले बात हो रही है जापान, यूएस, यूरोप, रिसिप्ट सबको पता है और सेलिंग प्राइस पर यूनिट पता है, तो इससे इसको डिवाइड करोगे तो क्या आ जाएगा, नंबर ऑफ यूनिट्स। ये वेरिएबल कॉस्ट है, वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट, ये फॉर्मूला गलत लगा है, ये होना चाहिए था वन डिवाइडेड बाई टू, इसको कर लेना वन डिवाइडेड बाई वेरिएबल। तो हमने क्या निकाला, बारह हजार। वेरिएबल कॉस्ट क्यों निकाल रहा हूं, क्योंकि मुझे कंट्रीब्यूशन निकालना, धीरे धीरे काम कर रहे हैं। वेरिएबल कॉस्ट एक यूनिट का दो सौ पच्चीस, तीन सौ पंचानवे, पाँच सौ दस, तो ये आ गया मेरा वेरिएबल कॉस्ट। इससे इसको मल्टीप्लाई का तो वेरिएबल कॉस्ट आ गया। अब हमें क्या निकालना, कंट्रीब्यूशन, पर उसके लिए सबसे पहले क्या चाहिए, सेल्स। सेल्स का मतलब कितना पैसा आ रहा है, यही मेरे लिए सेल्स। तो अब सुनो, अब सुनना ध्यान से सर, ये आने वाला सेवेंटी एट लाख की है। सबसे पहले मैं कहता हूं अगर मैं फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट कर लेता हूं, फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट कर लेता हूं तो ये सेल इफ हेजिंग है यार, ये हेजिंग, अगर मैं फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट कर लेता हूं, अगर मैं हेज कर लेता हूं तो जो ये आने वाला है वो कितने, ये रेट इंपॉर्टेंट है, अब ध्यान से समझना। फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट किया, ये आने वाला है कितना, सेवेंटी एट लैक्स। अब यहाँ पे फोकस करना, हमें कौन सा रेट लेना, हमें सर ये वाला रेट लेना, फॉरवर्ड रेट।
अब बिड लेना क्या आस्क लेना ये डिसाइड करना। येन आने वाला है, मैं बैंक को येन दूंगा, बैंक येन खरीदेगा, तो लग जरूर रहा होगा ये वाला। पर यार रेट किसका दिया है? रेट दिया है रुपीस का। क्या सोचना है? ये सोचना है बैंक रुपीस को क्या करेगा। सर हम बैंक को येन देंगे, बैंक हमको रुपीस देगा, मतलब बैंक रुपीस बेचेगा, बेचेगा तो सर ये वाला रेट, बेचने का रेट, रेट रुपीस का दिया सर, ये अजीब सा लग रहा है। बैंक रुपीस बेचेगा मतलब बैंक आपको रुपया देगा ना भाई, आप ये दोगे बैंक रुपया देगा, देगा तो मतलब बेचेगा, बेचेगा तो 2.426। हर एक में आपको यही वाला रेट लेना है, बस इतनी सी बात, सेम सिचुएशन। अच्छा अब करेंसी कौन सी है? येन। रेट किसका दिया है? रुपीस का, तो डिवाइड होगा कि मल्टीप्लाई? डिवाइड, तो यही डिवाइड हुआ होगा। ये लिया 2.427, 0.02 और 178, और सिंपल सी बात है डिवाइड ही होना है। तो अगर आप हेजिंग करते तो डिवाइड होके इतना आ रहा है सेल्स। अगर हेजिंग नहीं करते हैं तो, अगर हेजिंग नहीं करते हैं तो फिर ये वाला रेट आ जाएगा और डिवाइड ही होगा, तो फिर ये आ जाएगा इतना। बात अगर सुनो क्वेश्चन यही होता तो मुझे बस स्पॉट से तो कोई लेना देना नहीं, मुझे फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, तो इन दोनों पे फोकस कर। पैसा इसमें ज्यादा आ रहा है तो हेजिंग नहीं करना चाहिए, पैसा इसमें ज्यादा आ रहा है तो हेजिंग नहीं करना चाहिए, पैसा इसमें ज्यादा आ रहा है, इसमें ज्यादा आ रहा है ना, तो हेजिंग कर लेना चाहिए। मैं ऐसे जवाब देता, पर उसने कहा ऐसे जवाब नहीं चाहिए, हमें चाहिए कंट्रीब्यूशन टू सेल्स रेशियो। और कंट्रीब्यूशन कैसे निकालते हैं? कंट्रीब्यूशन सर सेल्स में से अगर हम माइनस कर दे वेरिएबल कॉस्ट तो कंट्रीब्यूशन आ जाएगी। पर वो ये भी नहीं बोल रहा है, वो जो शब्द लिखे वो ऐसे लिखे हैं एवरेज। सर एवरेज का मतलब उसने तीनों को ऐड कर दिया। देखो उसने टोटल वेरिएबल कॉस्ट ऐड कर दिया, ये वाला, ये वाला, ये वाला, ठीक। फिर अगर हम फॉरवर्ड कवर करते हैं तो ये, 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 इन तीनों को ऐड करके ये आ गया। और इसमें से अगर मैं वेरिएबल कॉस्ट, अगर हम एस्टिमेटेड स्पॉट रेट लिखा हुआ है उस पे काम करते हैं तो ये फिर कंट्रीब्यूशन टू सेल्स रेट, तो sales minus variable cost, sales अगर फॉरवर्ड कवर होता sales minus variable cost divided by sales, तो ये आ गया 19.56। अगर हम हेजिंग नहीं करते हैं तो sales minus variable cost divided, ये आ गया 19.17। तो किसमें ज्यादा है सर? 19.56 ज्यादा है, तो फॉरवर्ड कवर इज बेटर।
ठीक है, डिसीजन पूरी तरह से सही नहीं मान रहा हूं मैं, क्योंकि अगर मेरे नज़र से देखो तो मैं यही डिसीजन ले सकता था। और जरूरी थोड़ी ना है कि एक में फॉरवर्ड करो तो तीनों में फॉरवर्ड कवर जरूरी है, ऐसा तो जरूरी नहीं था। पर ठीक है, जो बोला है उसके हिसाब से क्वेश्चन, ठीक है, अच्छा क्वेश्चन है, करके जाओगे इसको। क्वेश्चन नंबर 24, ये भी बेहतरीन क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 24, आ, एग्जाम में आया तो नहीं, पर स्टडी मटेरियल और पीएम का क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन पे तो बहुत सारे बच्चों का, आ, मेरे पास मैसेज भी आता था कि सर ये क्वेश्चन करवा दीजिए, और साथ में क्वेश्चन, साथ में क्या, साथ में ये भी पूछा जाता था। अ, मेरे ख्याल से ये क्वेश्चन मैंने यूट्यूब में करवाया भी। अच्छा क्वेश्चन लिखा हुआ है, you have following quotes from bank A और बैंक, दो बैंक, और ये रेट दे रखा है, स्पॉट 3 मंथ स्वैप दिया है, 6 मंथ स्वैप दे रखा, और इसका तो उसने कुछ दिया ही नहीं फॉरवर्ड रेट, बैंक बी का तो कुछ फॉरवर्ड रेट दिया नहीं, बैंक ए का spot rate, spot rate, spot rate, bank A bank B. और मैंने क्या, क्या कहा था, अलग-अलग रेट हो सकता है कि हो सकता है, पर ये लिखा क्या है, एक डॉलर बराबर इतना सी एच एफ, कि सी एच एफ वन बराबर इतना डॉलर। सी एच एफ मुझे नहीं मालूम, तो फिर करोगे कैसे, कुछ भी हो सकता। जनरली तो हम I S O code है तो वन डॉलर बराबर इतना सी एच एफ लेते हैं जनरली, पर नीचे देखूंगा तो शायद मुझे और समझ में आए। सर जीबीपी डॉलर, और मैं जानता हूँ जीबीपी बड़ा होता है, जीबीपी में ज्यादा डॉलर्स आते हैं, तो सर इसका मतलब यहाँ एक पाउंड है, एक पाउंड बराबर इतना डॉलर। हाँ अब सही है, मतलब सर ये जो दे रखा है ये दे रखा है डॉलर पर पाउंड, तो सर ये भी दिया होगा सी एच एफ पर डॉलर। इसके गैसिंग से मैंने ये गैस किया बस, और कुछ। तो इसको सबसे पहले मैं प्रॉपर लिख लूं। यस, पहले पहले मांग क्या रहा है, how much minimum C H F amount you have to pay for 1 million pound, यह है स्पॉट, स्पॉट लिखा है। तो अभी हमारे लिए स्पॉट रेट काम का, फॉरवर्ड रेट को एक मिनट के लिए इग्नोर कर देते हैं, तो ये वाला रेट प्रॉपर लिख लेते हैं, ये वाला रेट प्रॉपर लिख लेते हैं, ये वाला रेट प्रॉपर लिख लेते हैं और ये वाला रेट प्रॉपर लिख लेते हैं, फिर सोचेंगे क्या करना। मतलब मैंने लिखा होगा, सर कहाँ लिखा है आपने, आपने तो लिखा ही नहीं, कोई बात नहीं, यहाँ लिख देता हूँ भाई, आप लोगों प्रॉपर लिखूंगा तभी मुझे बात समझ, यहाँ लिख लेता हूँ अच्छे से। सर दिया हुआ है।
C H F पर डॉलर और दूसरा दिया है डॉलर पर पाउंड। मुझे क्या चाहिए? मुझे चाहिए सी एच एफ। और देखो सी एच एफ कितना चाहिए, यू हैव टू पे, और हम क्या पे करेंगे? हम पे करेंगे पाउंड। पाउंड और सी एच एफ का रेट चाहिए। हमारे पास करेंसी कौन सी है सर? आपके पास जो करेंसी है वो है pound. How much minimum C H F amount you है, नहीं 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 नहीं, गलत है। हमारे पास सी एच एफ है, हम सी एच एफ देंगे और बदले में पाउंड खरीदेंगे। यहां तक ठीक, हम सी एच एफ देंगे और पाउंड खरीदेंगे। तो बताओ आपको एक पाउंड कितने का पड़ेगा? मतलब सर हमें निकालना है सी एच एफ पर पाउंड, एक पाउंड कितने का पड़ेगा? सर ये तो लिखा है कि वन मिलियन पाउंड, भाई एक पाउंड का रेट निकाल लेते हैं, फिर वन मिलियन से मल्टीप्लाई कर देंगे, कोई दिक्कत नहीं। किससे खरीदे? हमारे पास क्या है? सी एच एफ है। अब इसको देखो, रेट जो, जो दे रखा सी एच एफ और डॉलर का दे रखा है और डॉलर और पाउंड का दे रखा, तो यहां तो आपको लॉजिक लगाना पड़ेगा। सबसे पहले हम सी एच एफ देंगे और डॉलर खरीदेंगे, फिर डॉलर देकर पाउंड खरीदेंगे। एक्चुअल में ही है, पाउंड ही तो खरीदना। पाउंड कितना, how मन how much minimum C H F, हमको सी एच एफ कितना पे करना है कि हम पाउंड खरीदें। पाउंड ही की बात है, पर वन मिलियन पाउंड खरीदना है। कोशिश करते हैं आराम से। हमारे पास हमको सी एच एफ देना, बदले में डॉलर खरीदना, डॉलर खरीदना है और डॉलर का ही रेट दे रखा है। तो बताओ बैंक क्या करेगा? सर बैंक डॉलर बेचेगा, बेचेगा तो कौन सा वाला रेट ले? One point four six five five और one point four six six zero. Bank के पास जाएंगे, बैंक बी के पास गए तो बैंक बी बोल रहा है कि आपको पड़ेगा डॉलर, उसके लिए आपको सी एच एफ देना पड़ेगा। बैंक बी बोल रहा है कि आपको देना पड़ेगा one point four six six zero और बैंक ए बोल रहा है one point four six five five. कौन सी बैंक के पास? सर आप एक काम कीजिए, जहां आपको सस्ता पड़ रहा है ना वहां जाइए। तो हम किसके पास जाएंगे? बैंक ए के पास जाएंगे। क्या खरीदने के लिए? सी एच एफ। ये क्वेश्चन वाकई बहुत अच्छा है, लॉजिक लगाना पड़ेगा इसमें, रट नहीं सकते कि क्रॉस रेट निकाल के सीधा सीधा काम करें।
फाइनल हो गया, बैंक ए के पास जाएँगे, सी एच एफ देंगे और डॉलर ले लेंगे। अब हमारे पास क्या आ चुका है, डॉलर आ चुका है। अब डॉलर आ चुका तो फिर वापस गए हम बैंक के पास। अब रेट किसका दिया है सर, रेट पाउंड का दिया। तो बैंक क्या करेगा सर, बैंक पाउंड बेचेगा, है ना। रेट जिसका दिया बैंक उसको क्या करेगा, बैंक पाउंड बेचेगा। तो हमें कौन सा रेट लेना पड़ेगा, आस्क रेट लेना पड़ेगा। रेट तो पाउंड का दिया, बैंक पाउंड बेचेगा तो कौन सी बैंक से लेना पसंद करोगे, 1.76 इस रेट से 1.76। सर ये सस्ते में बेच रहा है ना पाउंड, तो ये वाला दिस इज मोस्ट इंपॉर्टेंट। हमें रेट चाहिए था कि यार रेट कौन कौन सा ले। बैंक ए से हम डॉलर खरीदेंगे और बैंक बी से डॉलर देकर पाउंड खरीदेंगे। ये दोनों रेट हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, बाकी सब बेकार। ये क्वेश्चन अच्छा है, तो वही काम किया। Calculation of C H F, buy dollar from bank A, bank A से डॉलर खरीदेंगे कितने में, 1.4655, और sell dollar and buy pound from bank B, bank B से पाउंड खरीदेंगे कितने में, 1.7650, ये 50, ठीक। अब हमारे पास क्या हो गया सर, अब हमारे पास सी एच एफ पर डॉलर हो गया, डॉलर। अब हमको क्या निकालना, हमें एक पाउंड के लिए कितना सी एच एफ पर पाउंड निकालना। सी एच एफ पर पाउंड क्यों निकालना वो मैं आपको समझा चुका। अब इसको देखो, अब क्रॉस रेट चाहिए, सी एच एफ ऊपर है, हे भगवान सी एच एफ ऊपर ही होना चाहिए, तो 1 से डिवाइड नहीं करना पड़ेगा। पाउंड नीचे होना चाहिए, पाउंड नीचे ही है तो सीधा सीधा 1 से डिवाइड मल्टीप्लाई, और आंसर आ गया कि यार एक सी एच एफ हमें 2.5866 का पड़ेगा। मल्टीप्लाई कर दोगे पाउंड से तो आंसर आ गया C H F twenty five lakh eighty six six hundred. Most important, इतनी सी बात के लिए हमें कितना ज्यादा समझना पड़ रहा है, बस ये काम की चीज। ठीक है सर, मजा आ गया। यस, मजा आना ही था, क्वेश्चन बहुत अच्छा। और अभी मजा खत्म नहीं हुआ, अभी और देखो पॉइंट नंबर 2 तो और जान लेने वाला। Considering the quotes from bank A only, बोले बैंक बी को आप भूल जाइए, बैंक बी को भूल जाइए, सिर्फ बैंक ए के कोट्स को कंसीडर कीजिए। और हमें निकालना है जीबीपी सी एच एफ, इसको अच्छे से लिखूं, यस सर, सी एच एफ पर पाउंड निकालना है, सी एच एफ पर पाउंड।
What are the implied swap for spot over three month? कहना क्या चाहता है सर, कहना क्या चाहता है वो मैं आपको समझा। सिक्स मंथ वाला मैंने हटा दिया। वो एक बात बोल रहा है कि एक काम करो, आप सी एच एफ पर पाउंड निकालिए, स्पॉट निकालिए और फॉरवर्ड निकालिए क्रॉस रेट के हिसाब से, और फॉरवर्ड और स्पॉट के बीच का जो डिफरेंस है ना उसको स्वैप पॉइंट्स बोलते हैं। हमने कहा हाँ, तो बोले एक काम करो, अच्छा स्वैप पॉइंट्स पता है ना कि कैसे करते हैं, फाइव लिखा वो मैं आपको करवा रहा हूँ, स्वैप पॉइंट्स का कोई दिक्कत नहीं है। फॉरवर्ड और स्पॉट के बीच का जो डिफरेंस है वो क्या कहलाता है, स्वैप पॉइंट्स। तो बोले वो स्वैप पॉइंट से निकालिए। तो सर स्वैप पॉइंट्स तो दिया है, बोले ये नहीं, ये तो डॉलर और सी एच एफ और पाउंड और डॉलर के ये वाला नहीं, पहले क्रॉस रेट करके ये स्पॉट निकालिए और यही फॉरवर्ड निकालिए और उसके बाद काम कीजिए। तो हमें लिखना पड़ेगा, पहले पहले स्पॉट कर लिख ले, यस सर, पहले स्पॉट लिखा होगा मैंने। अब इसको समझने की कोशिश करें, ये लो जी, सबसे पहले क्या लिखा जाए, स्पॉट और थ्री मंथ फॉरवर्ड ये वाला है, थ्री मंथ फॉरवर्ड और ये है ठीक है। पहले इस पे फोकस करिए, क्या सी एच एफ फॉरवर्ड मैं समझा रहा हूं, पहले इस पे फोकस करें। सी एच एफ पर डॉलर कौन सा वाला लिखा मैंने सर, स्पॉट ये वाला लिखा आपने, और कौन सा एक ये वाला लिखा होगा, स्पॉट स्पॉट लिखा होगा। अब क्रॉस रेट का एक्सपर्ट नॉलेज चाहिए हमें, हमें चाहिए सी एच एफ पर पाउंड। क्या ऊपर सी, पहले बिड निकाल ले, यस सर, पहले बिड और फिर आस्क, धीरे धीरे काम कर। तो पहले मैं बिड निकाल रहा हूं, पहले बिड और फिर आस्क, आस्क निकाला वो बाद में। सर सी एच एफ ऊपर चाहिए, सी एच एफ ऊपर दिया तो सीधा ये लिखा। सर पाउंड नीचे चाहिए, पाउंड ये, तो ये निकल गया मेरा बिड। आस्क वन से डिवाइड नहीं करना है तो आस्क को आस्क से मल्टीप्लाई कर दिया, तो ये इसको मल्टीप्लाई करने से आ गया बिड, और इन दोनों को मल्टीप्लाई करने से मेरा आ गया आस्क। ठीक, बिड आस्क क्या निकल गया मेरा, स्पॉट निकल गया। अब बात, बात किसकी करेंगे, फॉरवर्ड की। तो अब ध्यान से समझना, सबसे पहले ये क्या दे रखा, थ्री मंथ फॉरवर्ड रेट पहले इन दोनों के बीच का निकालना पड़ेगा। फाइव और टेन दे रखा, क्या असेंडिंग ऑर्डर में है? यस, तो प्लस होगा। अब प्लस कैसे होगा, लास्ट से मिलाते हुए चलना, फाइव यहां लिखना, फिर जीरो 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 और फिर यहाँ पॉइंट, लास्ट से जैसे दस लिखना है तो सर जीरो और वन ऐसे होगा। ठीक, तो सर इधर कितना जाएगा one point four six five five और इधर क्या जाएगा one point four six six five, ऐसा कुछ आएगा, one point four six five five, one point four six six five.
ऐसे ही किसका करना पड़ेगा, ऐसे ही हम लोगों को इसका 25 और 20 दिया है, मतलब डिसेंडिंग ऑर्डर में है, तो अभी क्या होगा, माइनस, इसमें से 25 माइनस कर देना, इसमें से 20 माइनस कर देना। तो माइनस करने के बाद हमारे पास जो आया है वो ये आ गया, ठीक। अब हमको तो वही है सीधा ये और बिट के साथ बिट का मल्टीप्लाई, आस्क के साथ आस्क का मल्टीप्लाई, तो ये क्या निकल गया फॉरवर्ड रेट, और ये क्या निकल गया स्पॉट रेट, और फॉरवर्ड रेट से स्पॉट रेट माइनस कर देंगे, ये माइनस हुआ तो हमारा आंसर आ जाएगा। और आंसर आया कितना, माइनस में, माइनस मतलब डिसेंडिंग ऑर्डर में, तो स्वैप पॉइंट्स क्या होगा 28 एंड 12। ये क्वेश्चन अच्छा है, यूनिक क्वेश्चन है। इतने बहुत ज़्यादा डिटेल में प्रॉब्लम ये है कि मैं समझा नहीं पा रहा हूँ, तो समझाना थोड़ा सा मुश्किल है, पर इसके लिए इसका क्वेश्चन शायद मेरा डला होगा यूट्यूब में, तो वहाँ से भी देख सकते, पर जिनको समझ में आ गया वो बहुत अच्छी। क्वेश्चन नंबर 25, मेरे ख्याल से ये लास्ट क्वेश्चन है हमारे फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट का। मैंने कहा था फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट के बहुत सारे क्वेश्चन हैं, ये लास्ट क्वेश्चन है। क्या लिखा जरा पढ़, अच्छा क्वेश्चन है और इसमें तो बहुत सारी डाउट्स भी है बच्चों के, इसलिए इस क्वेश्चन को ध्यान से देखना, बहुत सारे doubts. An importer customer of your bank wishes to book a forward contract with your bank on 3rd September for sale to him dollar five lakh to be delivered on 30 अक्टूबर। कितने मंथ बाद के लिए फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट बुक किया है? सितंबर का बिगिनिंग है, तो सर सितंबर खत्म होने पे एक महीने, अक्टूबर खत्म होने पे दो महीने, तो सर 2 मंथ रेट लेना पड़ेगा। इंपोर्ट किया है आपने, ठीक है जी सर, ये एक पर्सन है, ने इंपोर्ट किया मतलब पेबल है, क्या पेबल है? आ, यहाँ कुछ बताया नहीं है सर। ये सिंगापुर डॉलर, सिंगापुर डॉलर 5 लाख। तो आप बैंक के पास जाओगे, बैंक से खरीदोगे क्या सिंगापुर डॉलर, और बैंक को बदले में क्या दोगे? सर बदले में क्या दोगे ये तो कुछ बताया नहीं है यहाँ, शायद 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 तो बदले में रुपीस ही तो देंगे, कुछ नहीं बोला तो rupees. The spot rate on third September, spot rate दे रखा 3 सितंबर का, क्या दे रखा है dollar forty nine point three seven and forty nine point three eight, और सिंगापुर डॉलर दे रखा 3 सितंबर का रेट दे रखा और स्वैप पॉइंट्स दे रखा। एक्चुअली वो कह रहा है कि चलो फॉरवर्ड रेट निकालो, निकाल लेंगे, ये सब दिया हुआ है, सोचेंगे बाद में। Calculate the rate to be quoted to the importer by assuming exchange margin 5 पैसा, मतलब ये जो रेट दिया होगा वो इंटर बैंक रेट दे रखा। अब यहां से समझने वाली बात, मैं कहाँ का रहने वाला हूँ? इंडिया। मुझे बैंक को क्या देना? रुपया, और बदले में आएगा सिंगापुर डॉलर। तो मुझे निकालना रेट रुपीस पर सिंगापुर डॉलर, रुपीस पर सिंगापुर डॉलर। और कब का रेट निकालना है? तीन सितंबर का नहीं, वो तो दिया हुआ है, हमें निकालना है, बढ़ो आगे सर, दो महीने बाद का। तो अगर ये रेट दे रखा दो महीने बाद मतलब अक्टूबर, सर ये अक्टूबर हो गई, और यहां से दो महीने बाद मतलब ये वाला रेट डिसाइड हो गया। मतलब सर ये वाले रेट किसी काम के है क्या? किसी काम के रेट नहीं, ये वाले रेट किसी काम के। अब हिम्मत दिखाते हैं, हमारे पास करेंसी कौन सी है? सर रुपीस, पर सामने वाले बैंक से हमें सिंगापुर डॉलर चाहिए। बोलता है हमारे पास सिंगापुर डॉलर नहीं, हमारे पास डॉलर, हमारे पास डॉलर है। तो सबसे पहले रुपया देंगे और बदले में क्या लेंगे? डॉलर। रुपया देके डॉलर लेंगे। अब रेट को अच्छे से यहाँ लिख लूं क्या स्पॉट रेट को? यस सर, स्पॉट रेट को लिख सकते हो। क्या दिया है? Forty nine point three seven double zero और forty nine point three eight double zero. और रेट जो दे रखा है वो लिखा है यूएसडी पर रुपीस, पर आप भी जानते हो रुपीस पर डॉलर है। मतलब यहाँ कॉमन सेंस लगाना पड़ेगा भाई, यार डॉलर में एक डॉलर में रुपया आएगा तो ज्यादा ही तो आएगा। ऐसे इसका भी सर डॉलर यूएसडी और एसएसडी, मतलब सर मतलब यहाँ लिखना पड़ेगा सिंगापुर डॉलर पर डॉलर, ठीक है। हाँ सर, अब हिम्मत दिखाते हैं, ये भी लिख लूं क्या? One point seven zero five eight और one point seven zero six eight करें, ठीक है सर। सर ये वाला स्वैप कर ले क्या? ये ग्यारह सौ और तेरह सौ है, ग्यारह सौ और तेरह सौ क्या हो जाएगा? असेंडिंग ऑर्डर में सर प्लस कर लेते हैं। आप चाहो तो दोनों रेट को एक साथ कर लो, या तो पहले रेट डिसाइड कर लेते हैं। सबसे अच्छा सर रेट डिसाइड कर लेते हैं ना, तो टेंशन खत्म हो जाएगी। थोड़ा सोचते हैं, रेट डिसाइड करते हैं और आंसर निकालते हैं, ये सबसे अच्छा है। मैं अल्टरनेटिव भी करवा सकता हूँ, दोनों का बिडास्क निकालूं और क्रॉस रेट से काम कर लूं, ऐसे भी कर सकता हूँ, पर मैं वैसे नहीं, मैं एक फाइनल कर रहा है सर। हम सबसे पहले रुपया देखकर डॉलर लेंगे, और क्या रेट दिया है? रुपीस पर डॉलर, मतलब बैंक डॉलर बेचेगा, बैंक डॉलर बेचेगा तो इस रेट से बेचेगा, ठीक है, ठीक है। उसके बाद सर क्या होगा? उसके बाद हमारे पास क्या आ गया? डॉलर, डॉलर आ चुका है, और वहां से हमें सिंगापुर डॉलर लेना है। रेट किसका दिया है? डॉलर का। हाँ, हाँ, कस्टमर के पास क्या आ चुका है? डॉलर आ चुका है। तो बैंक क्या करेगा? डॉलर खरीदेगा, खरीदेगा तो ये वाला रेट, मतलब हमारे लिए काम की चीज क्या होगी? नाइन्टी सिक्स। ये आपको रेट पत-, पता करना पड़ेगा। पहला काम करें, पहले ये वाला रेट निकाल ले, three month, uh, two month forward, वही मैंने काम किया।
अच्छा मैंने यहाँ शॉर्टकट, अच्छा दूसरा भी अल्टरनेटिव दिया होगा, नहीं दिया, मैंने दोनों ही रेट निकाल लिए, ठीक है, inter bank rate, spot rate, मैंने दोनों रेट निकाल लिए, मैंने सोचा नहीं, मैंने कहा यार कौन झंझट में पड़े, चलो दोनों रेट, ये दिया हुआ है फोर्टी, ठीक है सर, स्वैप ग्यारह सौ तेरह सौ प्लस कर दिया तो ये रेट आ गया, ठीक है, मैंने दोनों रेट से स्वैप को एडजस्ट कर दिया तो ये वाला रेट आ गया। अब इसके बाद जो मैंने कहा था वही काम होगा। It means एक रेट ये वाला लेना है और एक रेट ये वाला लेना है। It means मैंने एक रेट तेरह सौ वाला लिया, कितना लिया होगा, ये वाला लिया फोर्टी नाइन पॉइंट फाइव, यही बात हुई थी, और एक ये वाला बिड वाला, ठीक है सर। अब ये वाला रेट कौन सा निकला, इसका नाम है सर रुपीस पर डॉलर, और ये वाला रेट कौन सा है, सिंगापुर डॉलर पर डॉलर, यूएस डॉलर। और मुझे क्या निकालना है, मुझे निकालना है सिंगापुर डॉलर पर, नहीं रुपीस पर सिंगापुर, मुझे निकालना है रुपीस पर सिंगापुर डॉलर, ठीक है, कि सिंगापुर डॉलर खरीदने के लिए कितना रुपया लगेगा डायरेक्ट, ठीक है। अब ध्यान से काम करना, ध्यान से सर, रुपीस ऊपर है, हाँ, और हमें रुपीस ऊपर और हमें रुपीस ऊपर तो सीधा सीधा लिख लेंगे, ठीक है, और सिंगापुर डॉलर, अ, नीचे है और यहाँ सिंगापुर डॉलर ऊपर है तो वन से डिवाइड करना पड़ेगा, ये भी फाइनल हो गया, वन से डिवाइड करना पड़ेगा, यहाँ भी ठीक है। ये सेवन वन फाइव फोर। सवाल कहाँ खड़ा हो गया, सवाल खड़ा हो गया मार्जिन, मार्जिन में दिक्कत है। अगर आप मार्जिन की बात करो तो यहाँ लिखा है मार्जिन पांच पैसा। अगर मुझे मार्जिन ऐड करना होता इसमें, यहां से सुनना, यही बच्चों का दिक्कत है, यहां तक तो बच्चों ने बना लिया अपने हिसाब से, बस उनका ये कहना कि सर मार्जिन पांच पैसा है तो पांच पैसा कहां ऐड होना चाहिए, सब ये सब निकाल लेंगे, ये जो आएगा रेट ऐसा करने से, उसके बाद ये जो रेट आएगा इसमें पांच पैसा ऐड होना चाहिए, पांच पैसा तो इसमें ऐड होना चाहिए ना यार, लेकिन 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 पांच पैसा, लेकिन इंस्टीट्यूट ने क्या कर रखा, इस रेट में पांच पैसा ऐड किया है, इस रेट में पांच पैसा ऐड नहीं किया, जो मेरी नजर से गलत है। आप कैसे ऐसे कर सकते हो, यहां आपने पांच पैसा ऐड, जब आपको ऐड करना ही है तो दोनों में ऐड करो ना पांच पैसा। उसका ये कहना है कि ये जो रेट है ये इंटर बैंक रेट है और ये रेट है जो ये है कस्टमर रेट है, तो कस्टमर रेट में तो ऑलरेडी मार्जिन एडजस्ट हो चुका होगा, तो बोले इसमें हम एडजस्ट नहीं करेंगे, इसमें एडजस्ट करेंगे। लॉजिक क्या है भाई?
मेरे हिसाब से पांच पैसा लास्ट में ऐड होना चाहिए, पर एग्जाम में मेरा हिसाब नहीं चलेगा। फिर मुझे रटवाना पड़ा क्वेश्चन। सर क्या रटवाना पड़ा? मैंने कहा देखो बच्चे, देखो जवाब कैसे दे रहा हूँ, गलत है गलत है, पर जवाब ऐसे दिया रटवाने के लिए कि देखो पैसा शब्द लिखा हुआ है, ठीक, तो पैसा शब्द लिखा हुआ है तो जहां रुपीस लिखेगा ना उसी में, उस शायद उसी के लिए दिया होगा, उसी में मार्जिन ऐड करना पड़ा होगा, इसमें मार्जिन ऐड नहीं करना। इसलिए जो मार्जिन है पांच पैसा, बेचोगे आस्क रेट है तो आस्क में प्लस होगा, इसलिए मैंने यहां ऐड किया, यहां ऐड नहीं किया, बस वजह यही है, पैसा शब्द लिखा हुआ। सर ऐसा है तो फिर यहां भी तो रुपीज आ जाएगा ना लास्ट में, सीधा यहीं ऐड कर देते, कर सकते हैं ना यार, मैं मजबूर हूं यहाँ, जैसा इंस्टीट्यूट ने किया प्लीज वैसे ही करना इस क्वेश्चन में एटलीस्ट, ये आपको याद करना पड़ेगा क्वेश्चन, ठीक है जी। और आंसर आ गया twenty eight point eight nine one, ठीक है जी, हो जाएगा, यस, ठीक है, आगे चलें। Thank God हमारे फॉरवर्ड कवर के सारे क्वेश्चन खत्म हो चुके। अब हम स्पीड से आगे बढ़ेंगे और इसके बाद टॉपिक कर रहे हैं हम कवर डील। चलो जी, अब बात करते हैं फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट खत्म हुआ, अब बात करेंगे कवर डील। एक टॉपिक है कवर डील। कवर डील क्या होता है? कवर डील का मतलब होता है कि यार कस्टमर आया मेरे पास, मैं बैंक हूँ, यहाँ मैं खुद को बैंक मानूंगा, तो मैं बैंक हूँ और कस्टमर आया मेरे पास और कस्टमर कहता है जी मुझे डॉलर चाहिए, या फिर ऐसी करेंसी मांगेगा जैसे हांगकांग डॉलर। अब हांगकांग डॉलर जो है वो हमारे पास तो अवेलेबल नहीं है, ऐसा जरूरी थोड़ी नहीं कि अब मैं बैंक हूँ तो मेरे पास सारी करेंसी अवेलेबल हो, नहीं नहीं है तो भी हम क्या करते हैं, अपने कस्टमर को बेच देते हैं। बेच दिया, पर बेचा है, डिलीवरी आपको तुरंत नहीं देनी होती है, डिलीवरी जिस दिन बेचा उसके दो दिन बाद, ऐसा समझ लीजिए। तो फिर हमने बेच तो दिया पर वो चीज हमारे पास है ही नहीं है, तो उसको कवर तो करना पड़ेगा। और उसको कवर कैसे करें, किसी और बैंक से, किसी और बैंक से खरीदूंगा और फिर मैं उसको, अ, डिलीवर करूंगा। This is cover deal. Cover deal मतलब आपने जो डील किया है उसको कहीं ना कहीं से तो कवर करना होगा। और, और भी मैं आपको, जब मैं आपको कैंसलेशन समझाऊंगा, मैं आपको समझाऊंगा कि हम जो भी चीजें बेच देते हैं हम रखते नहीं हैं, हम किसी और बैंक से कवर करते ताकि रिस्क, रिस्क जो है उससे बचने के लिए। ये एक सारी चीजें हैं, पर अभी आप इतना समझ लीजिए, आपको जो देना है।
उसको हम किसी और से खरीदेंगे और डिलीवर करेंगे। यहाँ खुद को क्या समझना, बैंक समझना। एग्जाम्पल से समझाऊंगा, एग्जाम्पल क्या, क्वेश्चन से ही समझाऊंगा। क्वेश्चन नंबर 29, क्वेश्चन नंबर 29 से हम बात समझने की कोशिश करेंगे। क्या लिखा एक बार पढ़ते हैं। You sold Hong Kong dollar 100 lakhs spot to your customer at 5.70। मुद्दे की बात है, यहाँ यू का मतलब क्या होगा? यू का मतलब होगा बैंक। इस क्वेश्चन में आपको बैंक के एंगल से बात कर, मैंने डायग्राम से समझाने की कोशिश कर रहा हूं। यू मतलब आप हो, आप कौन हो? बैंक। और आपने अपने कस्टमर को, ये आपका कस्टमर है, हांगकांग डॉलर बेचने का वादा किया है, कितने में बेच दिया है? 5.70। डिलीवरी अभी देनी ही देनी, स्पॉट सेल का मतलब कभी भी आज के आज में नहीं, आज से 2 दिन बाद, ठीक है। और कितना हांगकांग डॉलर सर, कितना Hong Kong dollar? Hong Kong dollar 100 lakhs, 100 lakh. क्या करें, किसी और बैंक से कवर करते हैं और हम गए दूसरी बैंक के पास। अब यहाँ देखो, यहाँ एक्सचेंज रेट दे रखा लंदन मार्केट का, लंदन मार्केट का एक्सचेंज रेट दे रखा और लोकल इंटरबैंक मार्केट रेट दे रखा। मतलब है क्या, अब हम दूसरे बैंक के पास गए, लोकल वाली बैंक के पास, यहाँ गए, हमने कहा आपके यहाँ हांगकांग डॉलर है क्या, आप हमें दे दीजिए। इन्होंने कहा हमारे यहाँ हांगकांग डॉलर नहीं है, हमारे यहाँ भी नहीं है, पर हमारे यहाँ डॉलर है, चाहो तो आप डॉलर ले जा सकते हो, ठीक है। हम वहां जाते हैं लंदन बैंक में, वहां पता करते हैं, उनका ये कहना कि हाँ जी लंदन बैंक के लिखा है, लंदन बैंक के लिखा है, हमारे यहाँ हांगकांग डॉलर है, लेकिन बदले में आपको डॉलर देना पड़ेगा। सिंपल सी बात है, क्रॉस रेट। तो फिर हमें इस लोकल बैंक से क्या खरीदना चाहिए, डॉलर खरीद लेना चाहिए। ये वाला बैंक हमको, हमको मतलब यहां की बात कर रहा हूं, मैं कस्टमर नहीं हूं, मैं बैंक हूं। हम इस बैंक से डॉलर खरीदेंगे, मतलब ये वाली बैंक डॉलर बेचेगी किस रेट से, 42.85 खरीद लिया। और फिर डॉलर लेकर हम इस बैंक के पास गए और रेट किसका दिया है, डॉलर का, तो हम इसको डॉलर देंगे और ये वाली बैंक हमें हांगकांग डॉलर, मतलब सर ये वाली बैंक डॉलर हमसे खरीदेगी, ये वाला रेट, रेट पर आपको डिसाइड करना, bid ask, bid rate ask rate, ये समझ में आ गया तो बात दूसरी। तो सिंपल सी बात है, हम 42.85 के हिसाब से यहां से डॉलर लेंगे, मतलब रुपीस पर डॉलर हो गया। और फिर यहां से हांगकांग डॉलर कितने में, 7.5880, ये बैंक हमसे वापस डॉलर खरीद लेगी।
ठीक है जी, बिड रेट और आस्क रेट में ही दिक्कत होनी है, वो समझ में आ गया तो बात। अब क्रॉस रेट निकालना, और क्रॉस रेट हमें तो यही वाला रेट निकालना ना रुपीस पर, कि हमें हांगकांग डॉलर इधर से कितने का पड़ा। तो हमने किया काम, हमें निकालना रुपीस पर हांगकांग डॉलर। ऊपर रुपीस चाहिए, रुपीस ऊपर ही दिया तो सीधा उठा लेंगे, नीचे चाहिए हांगकांग डॉलर, पर हांगकांग डॉलर तो ऊपर दिया तो वन से डिवाइड करना पड़ेगा। तो हमें पड़ा, हमें इन सबसे यूज करके पड़ा 5.6471 और हमने बेचा है 5.70 में। तो बताइए हमें प्रॉफिट हो रहा है कि लॉस हो रहा है इस कवर डील? बस हमने काम किया, हमने इसको, इस रेट को बोला जाता है कवर रेट, इस रेट को बोला जाता है कवर रेट। और हमें प्रॉफिट हो रहा है कि लॉस हो रहा है, तो हमें कस्टमर से पैसा मिलेगा 5.70 के हिसाब से, और हमने कवर डील कर रखा है, हमने उधर से खरीद के रखा हांगकांग डॉलर 5.6471 के हिसाब से, तो हमें प्रॉफिट हो गया, इस बैंक को प्रॉफिट हो गया। This is cover deal, और कुछ नहीं है। सर सीधी सी बात बोलिए ना कि ये क्रॉस रेट है, क्रॉस रेट्स। ठीक है जी, इसका एक बहुत अच्छा क्वेश्चन है जो मुझे बहुत पसंद है और मैं इस क्वेश्चन की बात कर रहा हूं। अच्छा सर, ये क्वेश्चन आपके स्टडी मैट में भी है, पीएम में भी, एग्जाम में भी आया है नवंबर 2013 में। अच्छा क्वेश्चन, देखिए एक बार क्वेश्चन को क्या लिखा हुआ जरा देखते हैं। लिखा यू, यू का मतलब क्या होगा सर? यू का मतलब तो बैंक हो गया यार। You, a foreign exchange dealer of your bank, are informed that your bank sold a TT on Copenhagen for Danish kroner 10 lakhs at the rate of DK 1 is equal to 6.5150. तो क्या है सर? कुछ नहीं है, आपका कस्टमर है और एक कोपेनहेगन में, सर ये क्या चीज है मुझे भी नहीं मालूम, कोई सिटी का नाम होगा। हमने बेचा है इस कस्टमर को डीके के, वहाँ की करेंसी होगी, मैंने यहाँ, यहाँ डीके लिखा ना, मैंने डीके के लिख दिया, और कितने में बेचा है 6.5150। तो हमने इसको बेच तो दिया कितना, 10 लाख, तो हमें कहीं ना कहीं से तो कवर करना होगा। यस, तो उन्होंने कहा अब आप कवर चाहो तो लंदन से कर सकते हो, चाहो तो न्यूयॉर्क से कर सकते हो। लंदन में क्या चलता है सर? पाउंड चलता है, और न्यूयॉर्क में क्या चलता है? डॉलर चलता है। बोले दोनों में से कोई एक जगह से कवर कर सकते। ठीक है सर, नीचे का छोड़ दो, एक देर का मतलब अगर मैं कहूं मेरे पास दो, एक लंदन मार्केट से कवर किया जा सकता है और एक न्यूयॉर्क मार्केट से कवर किया जा सकता है, इसमें कोई दिक्कत है क्या? नहीं, बस ये रेट्स मैं एक प्रॉपर लिख लूं तो मुझे दिक्कत नहीं होगी। अब मैं रेट प्रॉपर लिखने की कोशिश कर रहा हूं। मुंबई लंदन, मुंबई में रुपया, लंदन में पाउंड, और रुपीज इधर लिखा है, मतलब सर ये दिया है रुपीस पर पाउंड, ठीक है। मुंबई न्यूयॉर्क रुपीस लिखा है और न्यूयॉर्क में डॉलर, रुपीस पर डॉलर। लंदन कोपेनहेगन, पर यहाँ लंदन का तो मुझे मालूम है पाउंड चलता है, ये डीके के दे रखा है इधर, मतलब सर ये है डीके के पर लंदन में पाउंड, और सर ये तो मतलब सर ये हो गया डी के के पर डॉलर। अब पाउंड पाउंड वाला लंदन से रिलेटेड है तो पाउंड पाउंड वाला मैंने इधर लिखा, और डॉलर डॉलर वाला दिख रहा है, डॉलर डॉलर, यस सर, ये है डॉलर और ये है डॉलर, तो इसको मैंने इधर लिख लिया, ठीक है। ये काम मैंने किया, सबसे पहला काम यही होता है। चलो हम कहां से कवर करने की बात करते हैं, लंदन। हमारे पास करेंसी कौन सी, हमारे पास रुपया होगी, क्योंकि हम बैंक हैं, हमने इसको बेच तो दिया और हमने बोला कि यार एक डीके के बेचेंगे हम लोग 6.5150 के हिसाब से, इतना रुपया, मतलब हमारे पास रुपया है, हम रुपया देके बाहर से दूसरी बैंक से खरीदने का सोच रहे हैं। चलो तो ये दे रखा, तो सर सबसे पहले रुपया देकर पाउंड खरीदेंगे, दूसरी बैंक पाउंड बेचेगी और फिर पाउंड हमसे वापस खरीद के हमको डीके के देगी। लंदन मार्केट से कवर कर लिया। हमारे पास कौन सी करेंसी, रुपया, रुपया मतलब दूसरी बैंक हमको पाउंड बेचेगी और फिर वापस हमसे पाउंड खरीद लेगी। कोई दिक्कत है? और हमें इसके हेल्प से क्या निकालना, रुपीस पर डीके के, ठीक है। तो एक बार कोशिश करें, ऊपर रुपया चाहिए, रुपया तो क्या इसको सीधा ले सकते हैं? यस। नीचे डीके के चाहिए, नीचे पाउंड दिया तो वन से डिवाइड करना पड़ेगा, वन से डिवाइड करना पड़ेगा तो अपोजिट लेना नहीं, अपोजिट नहीं लेना, हमने तो ऑलरेडी डिसाइड कर लिया कि ये वाला रेट लेना है, तो one divided by eleven point four two कर दिस दिस, इसकी हेल्प से हम ये वाला रेट निकाल लेंगे, ठीक है ना। चलो सबसे पहले लंदन मार्केट से कवर है, पाउंड खरीदेंगे सेवेंटी, मतलब दूसरी बैंक पाउंड बेचेगी और फिर वापस पाउंड खरीदेंगे ये, पर क्या रेट है, यहाँ नीचे डीके के होना चाहिए, नीचे पाउंड है, इसलिए वन से डिवाइड करना, वन से डिवाइड कर दिया किसको, 11.42 को।
तो आंसर आ गया सिक्स पॉइंट, मतलब हमें एक अगर लंदन मार्केट से कवर करते हैं तो एक डीके के पड़ेगा six point five zero seven nine. हमने कहा लंदन का छोड़ो, चलो यूएस मार्केट से कवर करते हैं, न्यूयॉर्क मार्केट से। फिर से वही सिचुएशन, पहले हम रुपया बैंक डॉलर बेचेगी और बैंक डॉलर खरीदेगी और यह वन से डिवाइड करना पड़ेगा। तो फाइनल आंसर आ गया six point five one zero two. बताइए कहाँ से कवर किया जाए, यहाँ से कवर किया जाए क्या सर? जहाँ सस्ता पड़ेगा यहाँ से कवर किया जाए, यहाँ से कवर किया जाए तो हम लोगों, क्योंकि ये सस्ता पड़ रहा ना यार, हम लोगों को ज्यादा फायदा होगा। ठीक है, अब हमने बेच दिया किसको, कस्टमर को। कस्टमर से तो इतना पैसा वसूल होगा, कहाँ गया भाई, इतना पैसा वसूल होगा, लेकिन हम कहाँ से कवर कर रहे हैं सर? हम, अ, लंदन मार्केट से कवर कर रहे हैं, तो वहाँ हमें देना पड़ेगा इतना, तो हमें गेन हो गया six seven one double zero rupees का। इंस्टीट्यूट ने क्या कर रखा, इंस्टीट्यूट ने यहाँ के लिए अलग गेन निकाल के रखा है और यहाँ के लिए अलग गेन निकाल के रखा। इट मीन्स उसने कहा कि अगर हम यहाँ से खरीदते तो हमें दस lakh into six point five zero seven one, अगर यहाँ से खरीदते तो दस lakh into six point five one zero two. उन्होंने दो दो बार ये जो गेन निकाला, प्रॉफिट निकाला दो बार, यहाँ का तो प्रॉफिट सेवेंटी वन हंड्रेड आएगा, यहाँ का प्रॉफिट कुछ और आएगा, और इन दोनों का कंपैरिजन किया और कहा कि हमें गेन कहाँ ज्यादा हो रहा। आप ऐसे भी कर सकते हैं। इंस्टीट्यूट का आंसर आपके एग्जाम ओरिएंटेड बुक्स में है। ठीक है, कवर डील और कुछ नहीं था, कवर डील का यही सबसे मुश्किल क्वेश्चन है, वो मैंने आपको करवा। सर एक बार समझा दो फिर से कि इंस्टीट्यूट ने क्या कर रखा। यहाँ का, यहाँ से कवर करते हैं तो ये तो मैंने करवा रखा, उसका कहना अगर यहाँ से कवर करते हैं तो बोले हम 6.51, हमें कस्टमर से कितना मिलेगा, कस्टमर से तो हमें इतने मिलेगा six five one five triple zero. पर बोले हम कवर डील में कितना देंगे, 10 लाख को मल्टीप्लाई उसने इससे किया, 10 lakh into six point five one zero two, तो यहाँ क्या six five one zero two double zero, और यहाँ का भी उसने गेन निकाला और यहाँ का भी गेन निकाला और बोले गेन किसमें ज्यादा, उस तरह से काम किया, आप वैसे भी कर सकते। तो कवर डील खत्म। अब सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ने, पढ़ने वाले हम इंटरेस्ट रेट पैरिटी, जिसमें कवर्ड इंटरेस्ट आर्बिट्रेज भी पढ़ेंगे, परचेसिंग पावर पैरिटी और इंटरनेशनल फिशर इफेक्ट। ठीक है जी।
चलो जी आगे चले। आगे एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है और है एक्सचेंज रेट डिटर्मिनेशन। ये कौन सा पढ़ रहे हैं? Point number five, point number five exchange rate determination. Sir क्या कहता है ये कॉन्सेप्ट? ये कॉन्सेप्ट ये बोलता है कि फ्यूचर में क्या रेट होने वाला, मान लो आज, आज, आज एक डॉलर अस्सी रुपए का, आज एक डॉलर अस्सी रुपए का है और फ्यूचर में क्या रेट होने वाला है इसका अनुमान लगाया जा सकता है। कौन-कौन से ऐसे फैक्टर है जिसको कंसीडर करके ये पता लगा ले कि डॉलर बढ़ने वाला है कि कम होने वाला फ्यूचर में। तो वो फैक्टर, बहुत सारे फैक्टर हो सकते हैं, बहुत सारे फैक्टर हो सकते हैं, लेकिन हम लोगों को तीन फैक्टर पढ़ना है। एक है, वैसे दो ही फैक्टर पढ़ना है, एक है इंटरेस्ट रेट, एक है इन्फ्लेशन रेट और एक है दोनों मिलाकर जिसका नाम है इंटरनेशनल फिशर इफेक्ट। हालाँकि इंटरनेशनल फिशर इफेक्ट का कोई क्वेश्चन नहीं है तो उस पर ज्यादा फोकस नहीं करेंगे, हम बात करेंगे इंटरेस्ट रेट और इन्फ्लेशन रेट की। इंटरेस्ट रेट से जो थियोरी बनी है उसका नाम है interest rate parity. Inflation rate की वजह से जो थियोरी बनी उसका नाम है परचेसिंग पावर पैरिटी। इन दोनों पे ज्यादा फोकस होगा। तो इंटरेस्ट रेट का थियोरी क्या बोल रहा है सुनो। उनका यह कहना है भाई, जहाँ रेट ऑफ इंटरेस्ट कम होगा वहाँ की करेंसी ज्यादा स्ट्रांग होगी। फिर से बोलूं सर समझ में आ गया। आईआरपी यही बोलता उसको, उसने इस बात को पैरिटी समझते हो ना, ये मैं आपको करवाया हूँ अच्छे से, पर यहाँ बहुत ज्यादा डिटेल में जाएँगे तो हमारा क्लासेस कितना लग जाएगा, चालीस पैंतालीस घंटे का है फॉरेक्स, पैंतालीस घंटे एग्जाम ओरिएंटेड में फोर्टी फाइव आवर्स का होगा अप्रोक्स, चालीस घंटे का तो होगा ही होगा। इसको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। इनका ये कहना, मान लो, मान लो एक डॉलर आज अस्सी रुपए का है, ठीक है, एक डॉलर बराबर कितना रुपया, अस्सी, और इंडिया में रेट ऑफ इंटरेस्ट चल रहा है बारह परसेंट और यूएस में रेट ऑफ इंटरेस्ट चल रहा है आठ परसेंट। बोले रेट ऑफ इंटरेस्ट कहाँ का कम है? बोले यूएस का कम है। तो बोले फ्यूचर में डॉलर जो अस्सी रुपए है फ्यूचर में वो और महँगा हो जाएगा। क्यों? क्योंकि वहाँ का रेट ऑफ इंटरेस्ट कम है। कौन सा थ्योरम बोल रहा है ये सर? ये बोल रहा है इंटरेस्ट रेट पैरिटी। ठीक है जी, बात समझ में आती है।
उसने उस, इस बात को प्रूव कैसे किया? वैसे तो बहुत सारी कहानी बताया हूं मैंने इसके पीछे, लेकिन प्रूव कैसे किया? वो ऐसे किया कि मान लो एक साल बाद इंडिया में अस्सी, यूएस में अगर हम एक डॉलर, एक डॉलर अस्सी के, अगर यूएस में एक डॉलर जमा करेंगे, एक डॉलर जमा करेंगे तो फ्यूचर में एक साल बाद हमें एक डॉलर बैंक से नहीं मिलेगा, उससे ज्यादा मिलेगा। अगर यूएस में ज-, डॉलर, यूएस में तो डॉलर ही जमा होगा, तो जमा करने पे बोले हमें 1.08 मिलेगा, मतलब एक डॉलर बराबर कितना हो जाएगा, डॉलर 1.08, ठीक है। और इंडिया में 80 रुपए जमा करेंगे तो हमें 12% के हिसाब से ब्याज मिलेगा, मानते हो? It mean 80 जमा करने पे एक साल बाद ज्यादा मिलेगा। तो उस इक्वेशन से डॉलर 1.08 बराबर हो जाएगा 80 इंटू 1.12, 89.60। तो एक डॉलर बराबर, वो इक्वेशन से मैं बता रहा हूं कि क्या हो सकता है। तो उन्होंने कहा देखो डॉलर वन, वन पॉइंट जीरो एट हो जाएगा, अस्सी रुपए वन पॉइंट वन टू हो जाएगा, तो एक डॉलर बराबर ये इधर डिवाइड हो गया, तो फिर आंसर आ जाएगा। तो सुनो ध्यान से, ये कौन सा रेट है सर? ये स्पॉट रेट है। ये कौन सा, कहाँ का रेट है सर? ये इंडिया का रेट है। ये कहाँ का रेट है सर? ये यूएस का रेट है। तो इस इक्वेशन को सॉल्व करने से क्या निकलेगा? इस इक्वेशन को सॉल्व करने से फ्यूचर का रेट निकलेगा, और फ्यूचर के रेट को हम फॉरवर्ड रेट बोल सकते हैं। फ्यूचर का रेट मतलब forward rate. Bank forward rate actual bank क्या बोल रहा है वो नहीं, हमारे हिसाब से फॉरवर्ड रेट क्या होना चाहिए, आईआरपी के हिसाब से फॉरवर्ड रेट क्या होना चाहिए। इक्वेशन है इसकी एफ एस, दिख रहा है इक्वेशन? ये तो सर समझ में आ गया। एफ डिवाइडेड बाय, मैंने इसको यहां खींच लिया तो F divided by S one plus R one plus R. बच्चों को समस्या क्या होती है, बच्चों को ये समझ में, सर इक्वेशन तो समझ में आ गया, ऊपर आर और नीचे आर एक जैसा दिख रहा है, यहाँ रेट ऑफ इंटरेस्ट किसका आएगा, यहाँ रेट ऑफ इंटरेस्ट किसका आएगा। सर यहाँ जो करेंसी है, अगर यहाँ रुपीस है तो रेट ऑफ इंटरेस्ट ऊपर किसका आएगा, रुपीस का। अगर यहाँ डॉलर है तो रेट ऑफ इंटरेस्ट ऊपर किसका आएगा, डॉलर का। ठीक है, इस इक्वेशन से सारा काम हो जाएगा। ये इक्वेशन आपके लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। बाकी और भी कहानी सुना रखा है इस पे, तो वो अभी हमारे पास टाइम नहीं है सुनने। आगे चले, एक, एक क्वेश्चन करते उस क्वेश्चन से समझ में आएगा। Question number 33, question number 33 पे आ जाइए। ये क्वेश्चन आपको स्टडी मैट में भी मिलेगा, यही क्वेश्चन आपको प्रैक्टिस मैनुअल में। एक बार मैं क्वेश्चन पढ़ता हूं। ऑन 1 अप्रैल 3 मंथ इंटरेस्ट रेट, यूके में रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना है सर? यूके में रेट ऑफ इंटरेस्ट है 7.5%।
इसके अलावा यूएस में रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना है सर? यूएस में रेट ऑफ इंटरेस्ट है साढ़े तीन परसेंट। और अभी रेट, स्पॉट रेट क्या दे रखा है? ये दे रखा है पाउंड डॉलर, मतलब पाउंड पर डॉलर 0.757। इन दोनों यूके में कौन सी करेंसी चलती है सर? पाउंड, और यूएस में कौन सा चलता है? डॉलर। इन दोनों को देखकर बताओ, इन दोनों रेट कौन सी आईआरपी के हिसाब से कौन सी करेंसी स्ट्रांग होगी? सर डॉलर में रेट ऑफ इंटरेस्ट कम है तो डॉलर स्ट्रांग होगा, दैट्स इट। जहां रेट ऑफ इंटरेस्ट कम होगा वहां की करेंसी स्ट्रांग होगी। किसकी अपेक्षा? पाउंड की अपेक्षा। तो वो बोल रहा है रेट छोड़ो, आप क्या ब-, आप क्या फॉरवर्ड रेट बता सकते हो? फॉरवर्ड रेट कौन सा जो आप आईआरपी के हिसाब से कैलकुलेट कर रहे हो वो वाला फॉरवर्ड रेट बता सकते हो कि हमने कहा। अब, अब इक्वेशन देख रहे हैं, equation F divided by S one plus R one plus R. F का मतलब क्या होगा? फॉरवर्ड रेट, वही तो हमको निकालना है, ठीक है। स्पॉट रेट देखो क्या लिखा है, स्पॉट रेट सर पाउंड है, अगर ये पाउंड है तो ऊपर पाउंड का रेट ऑफ इंटरेस्ट आएगा। तो इसको याद कर ले, क्या याद करने वाली बात ही नहीं, बड़ा सिंपल है इक्वेशन, मैंने डेरिवेशन वगैरह सब आप देख लेना। अगर ये पाउंड है तो ऊपर पाउंड का रेट ऑफ इंटरेस्ट आएगा। पाउंड का रेट है साढ़े सात परसेंट पर एनम, तो तीन महीने का कितना? तो sir seven point five into three by twelve divided by hundred plus one, तो यहाँ गया one point zero one eight seven. और नीचे डॉलर का रेट ऑफ इंटरेस्ट है। इस इक्वेशन को सॉल्व करोगे तो क्या फॉरवर्ड रेट निकाला जा सकता है? यस। ये फॉरवर्ड रेट किसके हिसाब से आया? As per IRP. तो सर एक्चुअल में भी यही रहेगा क्या? नहीं बेटे, एक्चुअल में कुछ और हो सकता है। अगर एक्चुअल फॉरवर्ड रेट कुछ और होगा, वैसे तो ये होना चाहिए, पर इसके अलावा बैंक के पास क्या है? ये कौन, ये कौन निकाल रहा है? ये हम निकाल रहे हैं सर। किसको यूज करके? इंटरेस्ट रेट को। पर अगर हम बैंक के पास जाते हैं और बैंक से पूछते क्या चल रहा है फॉरवर्ड रेट, तो कुछ और भी हो सकता है, वो तो डिमांड एंड सप्लाई पर डिपेंड करता है। यस, अगर कुछ और रहा इसके अलावा तो आर्बिट्रेज हो जाएगा, और उस आर्बिट्रेज का नाम होता है कवर्ड इंटरेस्ट आर्बिट्रेज। अभी हमें कवर्ड इंटरेस्ट आर्बिट्रेज तक नहीं पहुंचना है, अभी सिर्फ टारगेट ये है कि हम आईआरपी को यूज करके फॉरवर्ड रेट निकालने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। याद रखना ये इक्वेशन आपके लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, F divided by S one plus R one plus R सबसे इंपॉर्टेंट है। यहां लिख क्या रहे हो? अगर सर यहां रुपया लिख रहे हो तो यहां रुपया का रेट ऑफ इंटरेस्ट आएगा, और सर अगर हम यहां पाउंड लिख रहे हैं तो यहां पाउंड का रेट ऑफ इंटरेस्ट आएगा, ठीक है। ये क्वेश्चन है जो प्रैक्टिस मैनुअल में डला हुआ था, ये शायद आपके स्टडी मैट में भी ये क्वेश्चन अच्छा है, बस सोच समझ के काम करोगे, इस क्वेश्चन को कर लोगे तो आईआरपी पूरा सॉल्व हो जाएगा। इसी क्वेश्चन को करना है।
देख ले एक बार, लिखो the following table show interest rate for the US dollar and FF. Spot rate दे रखा है 7.05 एफएफ पर डॉलर, मतलब दे रखा है एफएफ पर डॉलर 7.05, और इसका नाम इन्होंने क्या लिखा है, स्पॉट रेट। अलग अलग पीरियड के लिए दे रखा है, 3 मंथ के लिए अलग, 6 मंथ के लिए अलग, और क्वेश्चन मार्क लगा रखा। और बोले अब हमको सॉल्व करना तो पहले ये वाला निपटाए, खत्म करें। डॉलर का रेट ऑफ इंटरेस्ट दे रखा है, एफएफ का रेट ऑफ इंटरेस्ट दे रखा है, हमें क्या निकालना है, हमें निकालना फॉरवर्ड रेट। सबसे पहले फॉरवर्ड रेट, फॉरवर्ड रेट निकाले, उसके बाद काम करते। चलो फॉरवर्ड रेट निकालते हैं। तो देखें, यस सर, सबसे पहले फॉरवर्ड रेट निकाले। फॉरवर्ड रेट देखते हैं क्या लिखा हुआ है। इक्वेशन याद रखना, एफ डिवाइडेड बाय एस, ये क्या है, एफ एफ, ऊपर रेट किसका आएगा, एफ एफ का। बस इसमें एक दिक्कत है, एक दिक्कत है, समझो। अब दिक्कत क्या है ये समझाना जरूरी है, जिन लोगों ने मेरी क्लास किया हुआ है प्लीज वो भी देखें। सर शब्द क्या लिखे, शब्द लिखे हैं एनुअली कंपाउंडेड। अगर कंपाउंडेड एनुअली हो तो पावर यूज करते हैं, ये मैंने बहुत अच्छे से करवा रखा है। इसलिए अगर मैं कह रहा हूं ये क्या है सर, ये है साढ़े उन्नीस परसेंट, साढ़े उन्नीस परसेंट को नाइनटीन पॉइंट फाइव लिख सकते हैं और साढ़े ग्यारह को इलेवन पॉइंट फाइव लिख सकते हैं। कोई दिक्कत है क्या? कोई दिक्कत नहीं है। तो अगर हम यहाँ चले तो सर साढ़े उन्नीस को one point one nine five, yes, साढ़े ग्यारह को वन पॉइंट वन वन फाइव, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। Into three by twelve, into three by twelve नहीं, power, power three by twelve. Power क्यों यूज किया? क्योंकि कंपाउंडेड एनुअली है और ये हमको करना आता, दो बार स्क्वायर रूट करके आंसर निकालेंगे। आईसीएआई ने इस क्वेश्चन को ऐसे नहीं कर रखा है, पता नहीं क्यों ऐसा, मैं नहीं जानता। कंपाउंडेड एनुअली तो हमें क्या करना हमें पता है, पर आईसीएआई कहता है भाई एफ और स्पॉट रेट है एफ एफ का है सेवन पॉइंट जीरो फाइव, तो ऊपर तो एफ एफ का रेट आएगा, यस। तो उन्होंने क्या किया, बोले 19.5 है साल भर का, into three by twelve divided by hundred plus one, उन्होंने लिखा one point zero four eight seven five. ये कैसे लिखा होगा मालूम है? उसका ये कहना 19.5 है तो 3 महीने का कितना, इसने नॉर्मल ले लिया और जो भी किया उसका फैक्टर लिख लिया। ऐसे ही ग्यारह दशमलव पाँच into three by twelve divided by hundred plus one, और यहाँ लिया one point zero two eight seven five, इसको इसको मल्टीप्लाई कर दिया, seven point zero five into one point zero four eight seven five divided one point zero two eight seven five, और उसके हिसाब से आंसर आ रहा है एफ एफ सेवन पॉइंट।
वन एट की जगह नाइन ले लीजिए। सर सेवन पॉइंट वन नाइन आ रहा और हमारे हिसाब से सेवन पॉइंट वन सिक्स। मैंने जो क्लास में करवा रखा वो कॉन्सेप्चुअल सही है, वो गलत नहीं है, होना ही चाहिए। क्यों? क्योंकि कंपाउंडेड एनुअली शब्द लिखा हुआ है, पर उन्होंने इसको नॉर्मल लेके सॉल्व कर। सर हमें कैसे करना है? मेरा दिल जो बोल रहा है, अगर मेरा दिल कहूँ और बिल्कुल कॉन्सेप्चुअल बोलूं तो हमें ऐसे ही करना। ऐसे किया है आईसीएआई ने, दोनों आप पर छोड़ दिया, पर मुझे ऐसा लग रहा है जो इंस्टीट्यूट सही, इंस्टीट्यूट ने जो कर रखा वो गीता है, उसमें जो लिखा वो सच है, वैसे कर लीजिए, ठीक है। अब क्या निकाला इसके बाद? इसके बाद सर ये मांगा है discount, discount forward discount पर एफएफ। याद रखना एफएफ पर डिस्काउंट मांगा। प्रीमियम या डिस्काउंट का फॉर्मूला क्या होता था? सर प्रीमियम और डिस्काउंट का फॉर्मूला होता था forward rate minus spot rate divided by spot rate into hundred into twelve divided by three, ऐसा होता था। पर ये डिस्काउंट, ये रेट किसका दिया है? सर रेट दिया है डॉलर का, पर डिस्काउंट किसमें मांग, मांग रहा है? एफएफ में। तो फिर फॉर्मूला मैंने बताया उल्टा करना पड़ेगा, S minus F divided by F करना पड़ेगा। कैसे ये फॉर्मूला उल्टा करना पड़ेगा मैं पिछली क्लास में, पिछले रिवीजन में आपको करवा चुका हूं। तो अब ये हमें क्या निकालना है? डिस्काउंट। तो जो हमारा एस पता है, एफ हमने निकाला divided by F into hundred, तो आंसर आ गया six point six nine percent. इसको इसमें मजा नहीं आ रहा है वो सेवन पॉइंट वन नाइन भी ले सकते, ठीक है। तो सिक्स थ्री मंथ वाला हमारा काम हो चुका है कि यस सर। अब बात किसकी करेंगे? Six month. Sir twelve one by four लिखा मतलब twelve point two five percent, ये मालूम है हमें। और इसके अलावा क्या मालूम है हमें? स्पॉट मालूम है, हमें डिस्काउंट दिया है, हमें स्पॉट पता है, हमें डिस्काउंट दिया है, तो इसकी मदद से हम फॉरवर्ड रेट निकाल लेंगे। और फॉरवर्ड रेट मालूम है, ये मालूम है, फॉरवर्ड रेट पता लग गया, सॉरी फॉरवर्ड रेट पता लग गया, एक रेट ऑफ इंटरेस्ट पता लग गया, ये तो निकल ही सकता है। तो देखो इन्होंने क्या कर रहा, सिक्स मंथ की बात कर रहा हूँ, क्या सिक्स मंथ डिस्काउंट दिया हुआ है? यस सर। तो डिस्काउंट को मैंने यहां लिखा, डिस्काउंट है तो माइनस में लिखना स्वाभाविक बात है क्योंकि आंसर माइनस में ही आता है डिस्काउंट का। और डिस्काउंट किसमें? एफ एफ में है, तो फॉर्मूला उल्टा ही रहेगा। ये पता है एफ हमको निकालना है into hundred into twelve by three. तो इस इक्वेशन को सॉल्व करना आपको तो आता है, इसको डिवाइड कर देंगे हंड्रेड से और इधर आ जाएगा थ्री बाई ट्वेल्व, यह होगा यस थ्री बाई ट्वेल्व, तो यहाँ ट्वेल्व बाई सिक्स होगा, गलती से यहाँ लिखा होगा, छह महीने का तो ट्वेल्व बाई सिक्स होगा। तो ये आंसर आ गया point zero three one five F. और इसको सॉल्व करोगे, इसको सॉल्व करने से आ गया F seven point two eight.
अब हमको एफ पता है, हमको एस भी पता है, ये एस है, ये एफ एफ है, तो ऊपर रेट एफ एफ का ही आएगा, और एफ एफ का रेट ही तो नहीं दिया है सर इस क्वेश्चन में, हमको एफ एफ का रेट तो निकालना है, तो कोई दिक्कत नहीं है। पावर सिक्स बाई ट्वेल्व, आप इसको ऐसे भी कर सकते हैं, seven point two eight, seven point zero five, ऊपर का वन प्लस आर और नीचे का, चाहो तो आप कंपाउंडेड एनुअली करके स्क्वायर रूट कर लीजिए। मैं आपको twelve point two five into six by twelve divided by hundred plus one, one point zero six one two five, तो seven point two eight into one point zero six one two five divided by seven point zero five minus one into hundred into twelve by six, answer आपका nineteen point one seven percent भी आ सकता अगर आप इसको नॉर्मल ले लेते हो तो। आप इसको कंपाउंडेड एनुअली नहीं लेते हो, नॉर्मल ले लेते हो तो आंसर कुछ और आ जाएगा। आंसर आ रहा है नाइनटीन पॉइंट वन सेवन के आसपास आएगा। आप ऐसा भी कर सकते हो। बात समझ में आ रही है? मैंने कंपाउंडेड एनुअली क्यों लिया? क्योंकि क्वेश्चन में दिया हुआ इसलिए लिया। इंस्टीट्यूट ने जो सॉल्व कर रखा वो ऐसे नॉर्मल सॉल्व कर रखा, तो आप नॉर्मल भी सॉल्व कर सकते हो। सर प्लीज इस पे फिर एक वीडियो बना लेना, वीडियो बना हुआ ऑलरेडी। तो ये वाला काम हो चुका है हमारा। कौन कौन सा काम हो चुका है? क्या सिक्स मंथ वाला काम हो चुका है? यस। वन ईयर बोला है आपको, ये दिया है, रेट ऑफ इंटरेस्ट दिया, फॉरवर्ड रेट भी दिया। फॉरवर्ड रेट मालूम है, स्पॉट रेट मालूम है, रेट ऑफ इंटरेस्ट मालूम है, तो यहाँ का रेट ऑफ इंटरेस्ट तो वैसे ही निकल जाएगा। वन ईयर वाले में कोई समस्या नहीं, ये पता है, ये पता है, ऊपर एफ एफ का रेट है, वन ईयर है, तो इसका तो निकल जाएगा। आंसर आ गया ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट। और डिस्काउंट मांगा है तो डिस्काउंट तो उल्टा फॉर्मूला लगा के डिस्काउंट भी निकाल लोगे। इस क्वेश्चन में कोई प्रॉब्लम है क्या? इस क्वेश्चन में कोई प्रॉब्लम नहीं है, बस एक ही प्रॉब्लम है, कंपाउंडेड एनुअली शब्द लिखा हुआ है तो उसका यूज इंस्टीट्यूट ने नहीं किया सही ढंग से, उन्होंने नॉर्मल यूज कर दिया। अगर नॉर्मल यूज कर रहे हो तो फिर क्वेश्चन में कुछ दम बाकी नहीं है, क्वेश्चन तो यूँ ही बन जाए। सर करना कैसे है? कर लेना आईसीएआई के हिसाब से, उसका सॉल्यूशन कहाँ होगा? आपके स्टडी मैट में होगा, या फिर उसका सॉल्यूशन मेरे एग्जाम ओरिएंटेड बुक्स में उसका सॉल्यूशन दिया हुआ, तो वैसे सॉल्यूशन भी आप कर सकते हैं। लॉजिक कॉन्सेप्चुअल वो मैंने आपको करवा दिया। ठीक है जी, ठीक है। अब एक टॉपिक से क्वेश्चन आता है जिसका नाम है covered interest arbitrage. Covered interest arbitrage क्या बोलता है? कवर्ड इंटरेस्ट आर्बिट्रेज का मतलब है कि वो जो ऐप निकालते हो आप आईआरपी के हिसाब से, और वो जो एक्चुअल बैंक के पास जाओगे तो बैंक फॉरवर्ड रेट अलग बताएगा। ये आपने निकाला, ये आपने निकाला, ये बैंक ने बताया। क्या आप जो आज निकाल रहे हो आईआरपी को यूज करके और बैंक के पास जाते हो तो क्या दोनों फॉरवर्ड रेट एक जैसे होते हैं? नहीं, अलग-अलग हो सकते हैं। तो आईआरपी का ये कहना साहब ये एक जैसे ही होंगे, जो आईआरपी के हिसाब से निकल रहा है वही फॉरवर्ड रेट एक्चुअल में होगा। अगर वो एक्चुअल में नहीं होगा तो फिर आर्बिट्रेज हो जाएगा, और उस आर्बिट्रेज का नाम है कवर्ड इंटरेस्ट आर्बिट्रेज। सर उसको कवर्ड इंटरेस्ट क्यों बोलते हैं वो मैं आपको समझा दूँगा क्यों बोलते हैं। इसके लिए तो हिस्ट्री लगेगा कि यार एक्चुअल में कवर किया जाता कहीं और से, पर खैर हमारा काम क्या, हमारा काम है एग्जाम में क्वेश्चन बन जाने चाहिए, तो ऐसा कुछ मैं करवा रहा हूँ। एक एग्जाम, एक क्वेश्चन ले रहा हूँ, क्वेश्चन नंबर 39, उसकी मदद से मैं आपको समझाने की कोशिश करूँगा। स्पॉट रेट है 180 डेज फॉरवर्ड रेट है। ये किसके हिसाब से सर? ये एक्चुअल है, ये आईआरपी के हिसाब से नहीं है। आईआरपी के हिसाब से तो अभी हमने निकाला नहीं, ये एक्चुअल है। और इंटरेस्ट रेट दे रखा है रुपीस का 12% और डॉलर एनुअल, एनुअल कंपाउंडिंग नहीं है, एनुअल मतलब ये पर एनम रेट है, पर एनम, पर एनम, ठीक है। Is there any arbitrage possibility? If yes, how an arbitrator can take advantage of the situation if he is willing to borrow 40 lakh और डॉलर इतना। इसमें करना क्या है ये बताइए। अब सुनो, अब ध्यान से समझना। मैंने एक इक्वेशन बनाया है, F divided by S, 1 plus R 1 plus. ये इक्वेशन कहाँ बनाया सर? ये इक्वेशन आईआरपी का, आईआरपी का इक्वेशन है, ठीक है। मैंने आपको इसका और इसका अलग-अलग मतलब समझाया था। सुनो बच्चों सुनो, मैंने कहा वैसे तो ये दोनों बराबर होना चाहिए, ये दोनों बराबर होना चाहिए। मैं वो बहुत सारा डिटेल, बहुत सारी हिस्ट्री नहीं लाना चाहता यहाँ, बस जो काम की चीज है वो समझा रहा हूँ। मैंने कहा यार ये बराबर होना चाहिए, तभी तो एफ निकलता है, ये सब कुछ ये इसका, इसका बराबर होगा तभी जो एफ आएगा वो किसके हिसाब से आएगा, आईआरपी के हिसाब से। सर इसका मतलब क्या है ये समझाइए, इसका मतलब क्या है? अगर यहाँ माइनस वन करके इंटू हंड्रेड करूँ, अगर मैं माइनस वन करके इंटू हंड्रेड करूँ तो कुछ आएगा, पर अभी समझ लो। स्पॉट रेट क्या है sir? Spot rate, spot rate है forty eight point, forty eight point zero one two. और फॉरवर्ड रेट कितना है सर? फॉरवर्ड रेट है forty eight point eight one nine zero. और किसका रेट है सर ये? सर ये डॉलर का रेट है।
मेरा को पहला क्वेश्चन बड़ा सिंपल सा, क्या आप बता सकते हो डॉलर प्रीमियम पर है कि डॉलर डिस्काउंट पे है? डॉलर महँगा हो रहा है कि डॉलर सस्ता हो रहा है? सर डॉलर जो अभी आज है 48.01 का, वो हो जाएगा 48 पॉइंट, सर डॉलर प्रीमियम पर है, डॉलर प्रीमियम पर है। और प्रीमियम ऐसे निकाल सकते हैं, माइनस वन इंटू हंड्रेड करके भी प्रीमियम निकाल सकते हैं, या ऐसे निकाल सकते हैं F minus S divided by S, ऐसे ही निकालते हैं, या फिर F divided by S minus one, एक ही आंसर आएगा, ये आप जानते हो मैथमेटिकली, ठीक है। सर डॉलर प्रीमियम पर है, ठीक है, यहाँ तक ठीक है। सर डॉलर प्रीमियम पे है तो इसका मतलब अगर मेरा मन करता है, मेरा मन करेगा तो अगर इंडिया में इन्वेस्ट करना चाहिए या फिर यूएस में इन्वेस्ट करना चाहिए, तो मैं हमेशा ये देखूँगा कि कौन सी करेंसी प्रीमियम पर है, और जो करेंसी प्रीमियम पे है तो वहाँ मैं इन्वेस्ट कर दूँगा। It means यहाँ मेरा दिल क्या बोल रहा है, डॉलर में इन्वेस्ट करो, क्योंकि डॉलर महँगा हो रहा है, जो महँगा हो रहा है मुझे वो चीज मिलने वाली है ना फ्यूचर में, तो ये तो अच्छा है। जो चीज महँगी हो रही है वो मुझे मिलेगी, तो वो तो अच्छा है ना यार। प्रीमियम, डॉलर प्रीमियम पे तो मुझे डॉलर में ही इन्वेस्ट करना चाहिए। यहाँ तक ठीक है, यहाँ तक कोई समस्या नहीं होनी चाहिए, ठीक है सर, ये बात समझ में आई। डॉलर प्रीमियम पर तो डॉलर में इन्वेस्ट करना चाहिए। अच्छा, अब इसको कोशिश करता हूँ, यहाँ रेट ऑफ इंटरेस्ट किसका आता है सर? यहाँ रेट ऑफ इंटरेस्ट आता है इंडिया का, कितना है 1.12, और यहाँ कितना है? वैसे तो छह महीने का तो 1.06 लेना चाहिए, 1.06, और यहाँ कितना है 1.04। इनको चेक करो, उतने दूर मत जाओ, यहाँ चेक करो। बताओ इंडिया में रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना है? सर इंडिया में रेट ऑफ इंटरेस्ट है 12% और यूएस में रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना है? यूएस में रेट ऑफ इंटरेस्ट है 8%। आपको एक आम आदमी से पूछोगे कि कहाँ इन्वेस्ट करना है तो क्या बताएगा? एक आम आदमी से पूछोगे कि कहाँ इन्वेस्ट करना, वो सर वो यही बताएगा कि इंडिया में इन्वेस्ट करो। क्यों? क्योंकि भाई यहाँ यूएस में जा रहे हो, पागल हो, यूएस में कितना ब्याज मिल रहा है? 8%, जबकि हमारे यहाँ कितना मिल रहा है? 12%। तो इसका मतलब है सर इंटरेस्ट रेट जो डिफरेंस है, डिफरेंस दिख रहा है 4% का, जो इंटरेस्ट रेट डिफरेंस है वो कहता है कि इंडिया में रेट ऑफ इंटरेस्ट ज्यादा है, तो प्लीज आप इंडिया में इन्वेस्ट कीजिए। बस फाइटिंग यही है, एक्चुअल में फाइटिंग जो है वो यही है। ये भाई साहब क्या बोल रहा है, वाओ डॉलर प्रीमियम पे है तो डॉलर में इन्वेस्ट कीजिए। ये भाई साहब क्या बोल रहा है, नहीं नहीं गलत बात है, इंडिया में रेट ऑफ इंटरेस्ट ज्यादा है तो इंडिया में इन्वेस्ट कीजिए।
इन दोनों में से क्या जाता है वो डिसाइड कर, इन दोनों में से जो भी ज्यादा हम उधर इन्वेस्ट करें। इट मीन्स अगर मैं इसका डिफरेंस और इसका डिफरेंस ये बराबर ये होना चाहिए, और ये आया मान लो, अब यहाँ लिखना तो पड़ेगा चार परसेंट और ये आ गया तीन परसेंट। इट मीन्स तीन परसेंट का मतलब, तीन परसेंट का मतलब ये बोल रहा है कि देखो डॉलर प्रीमियम पर है तीन परसेंट ज्यादा, तो डॉलर में इन्वेस्ट करो। और ये भाई साहब क्या बोल रहा है, नहीं गलत बात है, यहाँ रेट ऑफ इंटरेस्ट चार परसेंट ज्यादा इंडिया में, तो इंडिया में इन्वेस्ट करो। दोनों में से कौन जीत गया, कौन सा ज्यादा है? सर ये ज्यादा आया, जो ज्यादा आया उधर इन्वेस्ट करो, उसकी बात मानो, तो फिर हमें इंडिया में इन्वेस्ट कर लेना चाहिए। अब मुद्दे की बात है, ये समझाया आईआरपी को। अब क्वेश्चन में पढ़ने वाला क्वेश्चन ये पूछ रहा है पहले नंबर पे, क्या कोई आर्बिट्रेज पॉसिबिलिटी है? तो हमने कहा अगर ये चार परसेंट इधर का भी चार, ये दोनों बराबर है तो कोई आर्बिट्रेज पॉसिबिलिटी नहीं है। मतलब हमारी IRP equation F divided by S one plus R और वन प्लस आर, अगर ये बराबर है ये, तो फिर इसका प्रीमियम और इस इंटरेस्ट, इंटर, इसको बोलते हैं इंटरेस्ट रेट डिफरेंस, इसको बोलते हैं प्रीमियम इन डॉलर। अगर ये दोनों बराबर है तो कोई आर्बिट्रेज पॉसिबिलिटी नहीं है। एक बार कर ले, देख ले, यही किया उन्होंने, एफ एस मतलब प्रीमियम इन डॉलर निकाला। आप बड़े वाले फॉर्मूले से भी निकाल सकते हो, एक ही बात है। ये आपको निकालना आता और ये आया थ्री पॉइंट थ्री सिक्स परसेंट, ठीक है। और ऐसे ही इसका निकाला इंटरेस्ट रेट डिफरेंस जो इक्वल टू में लिखते हैं one point two one two one minus one, ये आ गया थ्री पॉइंट सेवन जीरो परसेंट। या तो आप बारह माइनस आठ भी लिख सकते हो, ऐसा कौन करता है, ऐसा आईसीएआई करता है, बारह माइनस आठ चार। तो क्या आर्बिट्रेज पॉसिबिलिटी है? हाँ सर, ये भी चार होता, ये भी चार होता, या फिर इन दोनों पे जाता है। मैं इस पे नहीं जा रहा हूं क्योंकि ये टेक्निकली गलत है, एक्चुअल में तो यही होना चाहिए। इन दोनों को चेक करो, क्या ये दोनों बराबर है? नहीं है सर, नहीं है तो आर्बिट्रेज पॉसिबिलिटी है, ठीक है। कुछ बच्चे एफ निकाल के भी करते, थियोरेटिकल एफ का कंपैरिजन करते, एक्चुअल एफ वैसे भी कर सकते हो, पर इंस्टीट्यूट ने ऐसे ही सॉल्व कर रखा तो हम ऐसे ही सॉल्व करेंगे, ठीक है। मैं पूरे का पूरा कोशिश यही है कि आईसीएआई ने जो करवाया वैसे मैं सॉल्व करवाऊंगा, ठीक है सर, ठीक है। फाइनल हो गया कि आर्बिट्रेज पॉसिबिलिटी नहीं है। तो बोले ठीक है भाई नहीं है तो बताओ आर्बिट्रेजर कैसे फायदा उठा सकता है इस सिचुएशन से। आर्बिट्रेजर चाहो तो बोरो कर सकता है चालीस लाख या फिर बोरो कर सकता है डॉलर।
सबसे पहले आपको ये डिसाइड करना पड़ेगा कि हमको इन्वेस्ट कहाँ करना है, उसके बाद सब कुछ होगा। और हमें इन्वेस्ट कहाँ करना वो किस पे डिपेंड, किधर का ज़्यादा है। सर यहाँ देखोगे ना तो इंडिया का ज़्यादा है, अगर इंडिया का ज़्यादा है तो इंडिया में इन्वेस्ट करना है, और इंडिया में इन्वेस्ट करना है तो खुद का पैसा नहीं करना है, कहीं और से बोरो करके करना है। मेरी बात, इसको ही कवर, कवर्ड इंटरेस्ट बोलते हैं, कहीं और से दूसरी कंट्री से बोरो कर लेना, मतलब डॉलर बोरो कर लेना। सबसे इंपॉर्टेंट है रूट पता करना। यूएस से बोरो करेंगे, यूएस से क्या बोरो करेंगे? डॉलर। उसको आज स्पॉट रेट पे रुपया में कन्वर्ट करेंगे और उस रुपया को हम इन्वेस्ट कर देंगे। ये काम करना है। तो फाइनल हुआ, ये दोनों बराबर नहीं है तो पक्का आर्बिट्रेज है। Premium in dollar, in dollar, premium in dollar is less than interest rate difference, hence borrow कहां से करेंगे? यूएस से, और इन्वेस्ट कहां करेंगे? इंडिया में। फाइनल हो गया, इंडिया में इन्वेस्ट करना है, और कहां से बोरो करना है? यूएस से। वो बताएगा क्वेश्चन में, नहीं बताएगा तो हम एज्यूम कर लेंगे, पर बताएगा कि आप यूएस से इतना डॉलर बोरो कर सकते हैं। तो पहला एक्शन होगा, एक्शन समझ रहे हो, डेरिवेटिव में क्या है एक्शन, कि क्या करेंगे, उसके बाद प्रोसेस स्टार्ट होगा और ये आपको लिखना पड़ेगा। शॉर्टकट है, शॉर्टकट से भी मैं आर्बिट्रेज ला सकता हूं कैलकुलेटर चलाकर। करें स्टार्ट, डिसाइड हो गया कहां से बोरो करना है, यूएस से। कितना बोरो करना है ये बताया क्वेश्चन। तो बोरो करेंगे डॉलर यूएस से, और यूएस में रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना चल रहा है? आठ परसेंट, लेकिन सिर्फ छह महीने के लिए बोरो करेंगे। आ गया डॉलर, उसको क्या करोगे सर? बेच दोगे और स्पॉट रेट में कन्वर्ट कर लोगे। स्पॉट रेट से मैंने कन्वर्ट किया तो ये आ गया रुपया चालीस लाख। कहाँ पहुंच गया? इंडिया। इंडिया में लगा दो पैसा, कितने परसेंट के हिसाब से? बारह परसेंट के हिसाब से छह महीने के लिए, ठीक। और एक काम और करोगे, क्या हम, हमें रुपया मिलने वाला है? हाँ, तो उस रुपये को क्या करोगे छह महीने बाद? सर डॉलर में कन्वर्ट कर लेंगे, क्योंकि यार उधर से लगाए तो उधर को देना तो पड़ेगा ना भाई, उधर से उधार लिया है तो उधर देना भी पड़ेगा। तो एक काम करो, उसको कवर करो, this is covered interest RBI, उसको कवर कीजिए। कवर कैसे करेंगे? फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट। फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट कर लिया हमने बैंक से कि जो पैसा मिलेगा हमें छह महीने बाद उसको हम डॉलर में कन्वर्ट करवा लेंगे। और फॉरवर्ड रेट कौन सा है? फॉरवर्ड रेट तो यह है, इस रेट पे हमने बात कर लिया, ठीक है जी। बस छह महीने बाद देखते क्या होगा। पैसा आएगा, इन्वेस्टमेंट किया था चालीस लाख, छह परसेंट बारह महीने का बारह परसेंट, छह महीने इतना पैसा आएगा और उसको हम फॉरवर्ड रेट से कन्वर्ट कर लेंगे तो इतना डॉलर आ गया। इतना डॉलर आज हमारे पास आ गया। रिपेमेंट भी तो करना पड़ेगा। उधार लिया था आपने, कितना उधार लिया था सर? ये उधार लिया था, इसको चुकाना भी तो पड़ेगा, तो विद इंटरेस्ट चुकाएंगे इतना। तो इतना पैसा हमारे पास आया, माइनस है, इतना हमारे पास से चला जाएगा, तो भी हमें दो सौ छह पॉइंट नाइन फाइव डॉलर का गेन हो गया। That's it.
ठीक है, अगर गेन नहीं आया, अगर लॉस आया तो भाई आपने रूट ही गलत पकड़ा है। समझने, समझने की कोशिश करना। कभी-कभी बच्चे ना रूट गलत कर लेते हैं और उनका लॉस हो जाता है, तो भाई काट देना और फिर से कर लेना क्वेश्चन। इसमें एक फायदा है कि आपको गेन ही लाना पड़ेगा। इंस्टीट्यूट ने एक काम और कर रखा है, इसको उन जो डॉलर है उसको रुपया में भी कन्वर्ट करके बताया, तो प्लीज आप भी कर लेना। वैसे तो क्वेश्चन यहीं खत्म हो गया, पर इंस्टीट्यूट ने ऐसा भी काम कर रखा है तो आप भी कर लेना, करने में क्या दिक्कत है। ठीक है जी। तो कवर्ड इंटरेस्ट आर्बिट्रेज में हमें क्या करना है, अगर मुद्दे की बात करूं, सीधी सीधी बात, कवर्ड इंटरेस्ट आर्बिट्रेज में सर, अ, हम लोगों को प्रीमियम और वो निकालना पड़ेगा आईआरपी के हिसाब से, इंटरेस्ट रेट डिफरेंस देखना पड़ेगा, किधर का ज़्यादा है, जिधर का ज़्यादा उधर इन्वेस्ट, मतलब दूसरी जगह से बोरो, बस, और प्रोसेस दिखाना है, खत्म। आओ एक क्वेश्चन और करें, क्वेश्चन नंबर 40। क्वेश्चन नंबर 40 बोल रहा है given the following information, exchange rate दे रखा कैनेडियन डॉलर पर डीएम, मतलब इसको ठीक से लिख दूँ, कैनेडियन डॉलर पर डीएम, ठीक है, और फॉरवर्ड रेट भी दे रखा है और रेट ऑफ इंटरेस्ट दे रखा, तो रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या कोई आर्बिट्रेज पॉसिबिलिटी है? तो सबसे पहला काम क्या होगा, सबसे पहले लिखेंगे प्रीमियम इन डीएम है कि नहीं है। देखिए एक क्वेश्चन लगाया, एफ माइनस एस माइनस, यहाँ डॉलर डॉलर है, ठीक, कैनेडियन डॉलर है ना ये, यस। तो ये जो निकला ये क्या निकला सर, ये निकला premium in DM, DM premium पर है। अब इंटरेस्ट रेट डिफरेंस, अगर यहाँ डॉलर है तो ऊपर डॉलर का रेट आएगा, कैनेडियन डॉलर का 9%, उसके हिसाब से इंटरेस्ट रेट डिफरेंस। ये क्या बोल रहा है, ये बोल रहा है डीएम में इन्वेस्ट करो, डीएम में इन्वेस्ट कीजिए। और ये क्या बोल रहा है, ये बोल रहा है कैनेडियन डॉलर में इन्वेस्ट, किधर का ज्यादा है, ये देखो ये ज्यादा है कि ये, सर ये ज्यादा है तो डीएम में इन्वेस्ट, मतलब कैनेडियन डॉलर बोरो, खत्म। Since premium in DM is more than interest rate difference, since borrow Canadian dollar and invest in DM. अब इस क्वेश्चन में उसने बताया नहीं है कि कितना कैनेडियन डॉलर बोरो करना है, तो सर क्या करेंगे, सिंपल है, 1 लाख भी ले सकते हो, 10,000 भी ले सकते हो, एक भी ले सकते हो। आईसीएआई ने इस क्वेश्चन में 1000 कैनेडियन डॉलर बोरो किया है, मुझे याद है तो मैंने कर दी। It is assumed that we can borrow dollar one thousand. Alternative possible है तो बेकार का क्वेश्चन पूछोगे नहीं सर 1 लाख ले ले तो क्या होगा, CA Final में हो यार।
डॉलर बोरो करेंगे कितने परसेंट के हिसाब से? नौ परसेंट के हिसाब से तीन महीने के लिए, ठीक, बोरो कर लिया। उसके बाद जो डॉलर आज मेरे पास है उसको बेच दूँगा और उसको कन्वर्ट करवा लूँगा किसमें? डीएम में। बस रेट वेट पे ध्यान देना कि रेट किसका दिया है। सर रेट दिया है डीएम का, और कन्वर्ट किसको कर रहे हो? डॉलर को, तो डिवाइड होगा। किस रेट से डिवाइड होगा? स्पॉट रेट, और स्पॉट रेट हमको मालूम है कि पॉइंट सिक्स सिक्स फाइव। तो इतना डीएम आ गया और इस डीएम को इन्वेस्ट कर दिया सात परसेंट के हिसाब से तीन महीने के लिए। और एक फॉरवर्ड कवर कर लेते हैं, वो लिखने की जरूरत नहीं कि हमने फॉरवर्ड कवर कर लिया है, तो फ्यूचर में जो डीएम आएगा उसको हम डॉलर में कन्वर्ट कर लेंगे फॉरवर्ड रेट। तीन महीने बाद कैश इनफ्लो डीएम आया जो लगाया था और उस पर इंटरेस्ट तीन महीने का सात परसेंट है तो तीन महीने का कितना, उसका फैक्टर लिख लिया, तो टोटल मिलाकर हमें इतना मिलेगा। और इसको हम फॉरवर्ड रेट पे कन्वर्ट कर लेंगे। डीएम दिया और डीएम का रेट दिया, फॉरवर्ड रेट, इतना कैनेडियन डॉलर आ गया। चुकाना पड़ेगा, कैनेडियन डॉलर उधार लिया था एक हजार, चुका देंगे, तो माइनस करने पे आ गया डॉलर टू पॉइंट सिक्स फाइव। चाहो तो इसको आप डीएम में भी कन्वर्ट कर लेना, पर जरूरत नहीं, ठीक है। तो यहाँ से क्वेश्चन आते हैं, आईआरपी से क्वेश्चन आते हैं, सॉरी आईआरपी में कवर्ड इंटरेस्ट से क्वेश्चन आते हैं, तो इसको आपको अच्छे से करना होगा। तो मैंने कहा था कि फ्यूचर में क्या इंटरेस्ट रेट होने वाला है, क्या रेट फॉरवर्ड रेट फ्यूचर में क्या रेट होने वाला है, एक्सचेंज रेट, उसको कौन कौन से फैक्टर है जिससे अनुमान लगाए जा सकते हैं। इसमें था एक इंटरेस्ट रेट पैरिटी और एक कौन सा था परचेसिंग पावर पैरिटी। तो अब बात करेंगे परचेसिंग पावर पैरिटी। हाँ जी, परचेसिंग पावर पैरिटी क्या बोलता है? वो दो बात बोलता है थियोरी है, एक तो एब्सोल्यूट परचेसिंग पावर पैरिटी है और relative form of purchasing power parity. Theory आप पढ़ लेना, मैं नहीं पढ़ने वाला, मैं बस काम की चीज बोलूंगा। काम की चीज ये है, it means absolute form मेरे काम का नहीं है, मेरा काम का है expectation form of purchasing power parity, ये काम का है। सर वो क्या बोलता, वो आता ही नहीं है क्वेश्चन, जो आता है जरा सुनो मेरी बात समझने की कोशिश करना। उनका ये कहना है कि मान लो एक पेन इंडिया में कितने का है, पाँच सौ रुपए का, और यूएस में कितने का है, दस डॉलर। इसका मतलब यार दस डॉलर बराबर पाँच सौ रुपए। हाँ सर, दस डॉलर बराबर पाँच सौ।
परचेसिंग पावर पैरिटी का कहना है कि इंटरेस्ट रेट से कोई लेना देना नहीं है, इंटरेस्ट रेट से कोई लेना देना नहीं है। उनका ये कहना है कि फ्यूचर में क्या रेट होने वाला ये डिपेंड करता है इन्फ्लेशन रेट पे, और जहां का इन्फ्लेशन कम होगा वहां की करेंसी स्ट्रांग होगी। आईआरपी और परचेसिंग पावर पैरिटी में इतना ही अंतर है। आईआरपी क्या बोलती है सर? आईआरपी बोलती है कि जहां का रेट ऑफ इंटरेस्ट कम होगा वहां की करेंसी स्ट्रांग होगी, और पीपीपी क्या बोलती है? जहां का इन्फ्लेशन रेट कम होगा वहां की करेंसी स्ट्रांग होगी। दोनों में फाइट चल रही है और उन दोनों की फाइट को सुलझाया है जिसका नाम है इंटरनेशनल फिशर इफेक्ट। ठीक है सर, तो परचेसिंग पावर पैरिटी इस बात को कैसे सिद्ध कर रही है, सुनो उनका कहना। उनका कहना मान लो कोई पेन इंडिया में पाँच सौ रुपए का है, यूएस में दस डॉलर का, इसका मतलब सर, इसका मतलब इसके हिसाब से एक डॉलर कितने का होना चाहिए? पचास का होना चाहिए। बट एक साल बाद क्या होगा? बोले इन्फ्लेशन, इन्फ्लेशन का रेट इंडिया में दस परसेंट है, तो जो पेन पाँच सौ का होगा वो दस परसेंट महंगा हो जाएगा, और जो यूएस में डॉलर का होगा दस डॉलर का वो आठ परसेंट से महंगा हो जाएगा। तो मतलब पाँच सौ पचास बराबर ten point eight zero dollar हो जाएगी। उस हिसाब से एक्सचेंज रेट निकालोगे तो बोले फिफ्टी पॉइंट नाइन टू आ जाए। हालांकि ये फिफ्टी पॉइंट नाइन टू निकालने का बड़ा सर, सरल सा तरीका है। बोले आप परचेसिंग पावर पैरिटी का फॉर्मूला लगा लीजिए, और फॉर्मूला वही है, ऐसा था ना, F divided by S is equal to one plus R और वन प्लस आर। ये फॉर्मूला किसका था? आईआरपी का। परचेसिंग पावर पैरिटी में एफ की जगह यहाँ एक्सपेक्टेड स्पॉट रेट लिखते हैं। उसकी वजह मालूम है क्यों? क्योंकि इन्फ्लेशन एक्सपेक्टेड होता है, इंटरेस्ट रेट पक्का होता है। खैर हमें क्या जाना, हमें एक्सपेक्टेड स्पॉट रेट लिखेंगे और आर की जगह क्या लिखेंगे? आर की जगह इन्फ्लेशन आ जाएगा, बस और कुछ नहीं करना, आर की जगह इन्फ्लेशन आ जाएगा। और पक्का अगर ये रुपीस है तो यहाँ पे रुपीस का रेट आ जाएगा, बस बात खत्म, ज्यादा दिमाग ही नहीं चलाना। ठीक है सर, क्वेश्चन आया हुआ है कि यस, मैंने कहा ना मैं परचेसिंग पावर पैरिटी का थ्योरी नहीं करवाऊंगा, वैसे, वैसे थ्योरी वाला है ये कि आईआरपी क्या बोलता है, परचेसिंग पावर, बहुत सारा थ्योरी है, नहीं पढ़ना है, हमें क्वेश्चन बनाने हैं, क्वेश्चन आते क्वेश्चन पे बात होगी। तो चलो देखते हैं क्वेश्चन नंबर 45। क्वेश्चन नंबर फोर, एक ही क्वेश्चन है, एक ही क्वेश्चन होगा, एक ही क्वेश्चन है, क्वेश्चन कम आते हैं परचेसिंग पावर पैरिटी से, एक ही क्वेश्चन है, उसी पे फोकस करें। Rate of inflation in India आठ परसेंट और यूएस में कितना है? चार परसेंट। कहाँ का रेट ऑफ इन्फ्लेशन कम है? यूएस का, तो डॉलर स्ट्रांग होगा। स्पॉट रेट दे रखा forty six, spot rate rupees पर डॉलर दे रखा है फोर्टी सिक्स।
What will be the expected spot rate after one year and after four years? Simple सी बात, इक्वेशन क्या हमको पता है? Yes, E S S zero expected rate है इक्वल one plus I one plus I. तो अगर मैं कहूँ स्पॉट रेट मालूम है फोर्टी सिक्स रुपीज है, मुझे निकालना एस्टिमेटेड स्पॉट रेट एक साल बाद का, और inflation rate, inflation like long term हो सकता है, ये बताने वाला था पर अभी जरूरत नहीं है। क्या ऊपर इन्फ्लेशन रेट आएगा, कहाँ का आएगा सर? इंडिया का आएगा क्योंकि ये रुपीस है, तो वन पॉइंट जीरो एट और वन पॉइंट जीरो फोर, आराम से आंसर आ जाएगा। ये कब का निकलेगा? एक साल बाद का। अगर चार साल बाद का निकालना तो बस इसको पावर फोर कर देना, चार साल बाद का निकल जाएगा। पर आईसीएआई ने इस क्वेश्चन को मालूम है कैसे करा? पहले एक साल का निकाला, फिर दो साल का, फिर थर्ड ईयर का, फिर फोर्थ ईयर का। जबरदस्त टाइम पास, मांगना ही रहा तो पूछ क्यों, बता क्यों रहे हो? पर उसने निकाला तो वैसे भी कर सकते हो, सीधा भी कर सकते हो, इक्वेशन में लगाना। उन्होंने पहले फर्स्ट ईयर का निकाला, फिर फर्स्ट ईयर के रेट को यहाँ लिख दिया, तो फिर सेकंड ईयर का निकाला, फिर सेकंड ईयर के रेट को यहाँ लिख दिया, तो फिर थर्ड ईयर का निकाला और फिर फोर्थ ईयर का निकाला। आप भी ऐसे ही बना लेना, ठीक है, कुछ था ही नहीं इसमें। ठीक है सर, खत्म करें बात को। यस, तो एक्सचेंज रेट डिटर्मिनेशन मतलब फ्यूचर में क्या रेट, एक्सचेंज रेट क्या होने वाला है, उसके लिए दो थ्योरम किया। एक कौन सा किया, इंटरेस्ट रेट पैरिटी, और उसमें सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है कवर्ड इंटरेस्ट आर्बिट्रेज, और एक कौन सा किया, परचेसिंग पावर पैरिटी। दो चीजें हमने किया। अब और एक चीज पढ़ना है जिसका नाम है इंटरनेशनल फिशर इफेक्ट। सर क्वेश्चन आते हैं क्या? बिल्कुल नहीं आते, तो फिर करवा क्यों रहा है सर? रिवीजन का मतलब है कि वही चीज करवाइए जो आता है। एक क्वेश्चन आया था, एग्जाम में आया था, इसलिए करवा रहा हूँ। ये तो पिछला रिवीजन देखोगे ना, उसमें मैंने कहा कि ये तो है ही नहीं है काम का, छोड़ दो। पर इसमें भी मैं पूरी बात नहीं करवाऊंगा क्योंकि पूरी बात करवाने में एक घंटा लगेगा, बस काम की चीज करूंगा। एक्चुअल में आप जब बैंक जाते हो और बैंक से कह रहे हो कि बैंक बैंक सुनो ना, अगर हम पैसा जमा करोगे तो कितना ब्याज दोगे, और बैंक ने कहा कि हम देंगे आपको आठ परसेंट।
आठ परसेंट। मैंने कहा, ठीक है बैंक, आठ परसेंट दोगे, बात समझ में। पर मैंने कहा, एक बात और है ना, आप भूल गए हो। बोले, क्या? बोले, आठ परसेंट तो वो दोगे दोगे, लेकिन इन्फ्लेशन भी तो है, महँगाई का, महँगाई कितना है? बोले, हर चीज तीन परसेंट से बढ़ रही है, तो आप इन्फ्लेशन को कैसे भूल सकते हो बैंक? प्लीज आप मुझे इन्फ्लेशन का भी तो दीजिए पैसा, और इन्फ्लेशन का तीन परसेंट दे दो, क्योंकि तीन परसेंट है रेट। बैंक कहती क्या कर रहे हो भाई, आठ परसेंट देंगे इसी में सब है। मतलब ऐसा कुछ भी बात करो, मतलब मैं आपको इन्फ्लेशन का अलग दूँ। जनरली आप जब बैंक के पास जाते हो तो बैंक आपको इन्फ्लेशन का अलग से नहीं देता, जो रेट देता उसी में इन्फ्लेशन जुड़ा हुआ है। मैंने कहा मतलब इसी में इन्फ्लेशन है? बोले हाँ इसी में इन्फ्लेशन है। तो मैंने कहा इसका मतलब ये हो गया कि आप एक्चुअल में मुझको पांच दे रहे हो और तीन परसेंट इन्फ्लेशन का दे रहे हो, ये दोनों मिलाकर आठ आया। यस, ये दोनों मिलाकर आठ आया। तो बोले फिर नामकरण कर लेते हैं। हाँ बोले ये जो इन्फ्लेशन मिलाकर जो दे रहा हूं ना, इसको बोलते हैं नॉमिनल रेट। अच्छा, और ये वाला कौन सा है? बोले ये है एक्चुअल रियल रेट, और ये जो दिया जा रहा है ये इन्फ्लेशन का दिया जा रहा है। इंपॉर्टेंट, मतलब सर रियल में अगर हम रियल रेट में इन्फ्लेशन को ऐड कर दे तो नॉमिनल आता है। यस, नॉमिनल का मतलब इन्फ्लेशन मिलाकर। कहां पढ़ा हुआ है सर हमारा? ये आपका पढ़ा हुआ है कैपिटल बजटिंग। जब आप छोटे-छोटे बच्चे थे सीए इंटर में एक टॉपिक था इन्फ्लेशन इन कैपिटल बजटिंग, जिसमें पढ़ाया जाता, डिटेल में पढ़ाया जाता real rate and nominal rate. पर पढ़ाई नहीं है, मैं ये मान रहा हूँ, ठीक है। ये काम आने वाला है। कहाँ काम आने वाला है आपको? International capital budget, international financial management करके एक टॉपिक मिलेगा आपको आगे, वहां ये काम आएगा, नॉमिनल रेट और, अ, रियल रेट। ये बात समझ में आ गई? टेक्निकली ठीक है, लेकिन एक्चुअल में क्या होता है, अगर रियल रेट, सुनोगे बेटे, अगर रियल रेट है पांच परसेंट और इन्फ्लेशन का रेट है तीन परसेंट, तो बता सकते हो कि नॉमिनल कितना आएगा? सर नॉमिनल आठ आएगा। बेटे नहीं, नॉमिनल आठ नहीं आता, एक्चुअल में ये मल्टीप्लाई होता है, मतलब नॉमिनल ऐसे निकाला जाता है वन पॉइंट जीरो फाइव और मल्टीप्लाई कर देंगे one point zero three, minus one कर देंगे और इंटू हंड्रेड करेंगे क्योंकि परसेंटेज निकालना है। मल्टीप्लाई होगा। सर क्यों होगा ये समझाना मुश्किल है, इसमें फिर मुझे एग्जांपल देना पड़ेगा। It means one point zero five into one point zero three minus one into hundred, answer actual में इन दोनों को मिलाकर आता है एट पॉइंट वन फोर परसेंट। ये मल्टीप्लाई वाला हमने किया भी था फॉरेक्स में, पिछली क्लास में किया था कि जो प्रिंसिपल के अलावा जो एक्स्ट्रा मिलता है ना उस पर भी इन्फ्लेशन का फर्क पड़ता है।
खैर अभी बस इतना समझ लो, जोड़ना नहीं है, जोड़ने वाला भी समझाने के लिए ठीक है, लेकिन अगर मैं कहूँ बिल्कुल, अ, एक्यूरेट आंसर चाहिए तो एक्यूरेट है ये है 8.14%। रियल दिया है, इन्फ्लेशन दिया है, नॉमिनल निकालना है तो मल्टीप्लाई हो जाएगा। नॉमिनल दिया है, नॉमिनल दिया है, इन्फ्लेशन दिया है और कहेगा रियल निकालो तो माइनस मत करना, डिवाइड हो जाएगा। बस इतना समझना है। इन्फ्लेशन जोड़ना तो मल्टीप्लाई करो, इन्फ्लेशन घटाना है तो डिवाइड कर दो। इट मीन्स इससे मैं कैसे निकालूँगा, अगर मुझे रियल निकालना है तो रियल निकालना तो मैं ऐसे निकाल सकता हूँ, 1.0814 डिवाइड हो जाएगा इन्फ्लेशन वन माइनस, माइनस क्या कर दूँगा वन इंटू हंड्रेड, इस तरह से काम। ठीक है, इतने स्पीड से, इतने कम समय में ना, इससे ज़्यादा तो मैं समझा ही नहीं पाऊँगा, बहुत कम समय है मेरे पास समझाने के। ठीक है, अब मुझे टाइम चाहिए, टाइम आपके पास नहीं है। ठीक है सर, रियल नॉमिनल समझ में आया, रफली थोड़ा बहुत तो समझ में आया होगा ना। ठीक है सर, समझ में आ गया। आगे बोलो करना क्या है। और ये इंटरनेशनल फिशर इफेक्ट बोल क्या रहा है, वो बोल क्या रहा है वो मेरे काम का है नहीं है। मैं जो भी समझा रहा हूँ वो सिर्फ एक क्वेश्चन को मेरी आँखों के सामने घूम रहा है, उस क्वेश्चन को पर फोकस करते हुए समझा रहा हूँ, बाकी और कुछ नहीं। अब सुनो, rate of interest, interest rate India US 11% और 8%, इन्फ्लेशन रेट 5% और 2%। तो क्या रियल निकालोगे? डिवाइड वाले से मत करो, ऐसे ही रफली समझाना है। सर रियल निकालेंगे, 11 में से 5 गया 6 और 8 में से हो गया 6। भाई साहब बहस चली हुई है, बहस ये चली हुई है, आईआरपी बोलता है जहाँ का रेट ऑफ इंटरेस्ट कम होगा वो करेंसी ज्यादा स्ट्रांग होगी, आईआरपी। और आईआरपी में जो रेट ऑफ इंटरेस्ट लिया जाता है ना, वो रियल वाला नहीं लिया जाता, वो नॉमिनल लिया जाता है। जबकि इन्फ्लेशन मतलब परचेसिंग पावर पैरिटी ये बोलती है, गलत बात है आईआरपी, हम आपकी बात नहीं, हम इन्फ्लेशन को फोकस करते हैं और हमारे लिए इन्फ्लेशन है मेन, और जहाँ का इन्फ्लेशन कम होगा वो करेंसी ज्यादा स्ट्रांग होगी।
बात समझ में आ रही है? इंटरनेशनल फिशर इफेक्ट बोलता है भाई सुनो मेरी बात सुनो, एक्चुअल में रियल रेट ऑफ इंटरेस्ट दोनों ही कंट्री का एक जैसा रहता है, रियल सब जगह का एक जैसा। जो नॉमिनल रेट ऑफ इंटरेस्ट होता ना, जो आप बैंक के पास जाते हो कि यूएस में रेट ये चल रहा है, वो जो अंतर आता है वो सिर्फ और सिर्फ इन्फ्लेशन की वजह से आता है। तो इंटरेस्ट रेट पैरिटी आपको पता नहीं है, आपके इसमें इन्फ्लेशन जुड़ा हुआ है और आपको विश्वास नहीं होगा जो इसका डिफरेंस है वो इसका डिफरेंस है। तो आप दोनों ही सही बोल रहे हो, दोनों ही सही बोल रहे हो, बस आपको पता ही नहीं कि आप क्या कर रहे हो करके। बात समझ में आ रही है? वो इंटरनेशनल फिशर इफेक्ट में मैंने समझाया एक्चुअल में, इस बात को प्रूव करके समझाया पूरी तरह से। हमारे काम की चीज वो नहीं है, हमारे काम की चीज है नॉमिनल का मतलब, नॉमिनल रेट का मतलब क्या होता है और, अ, रियल रेट का मतलब क्या होता है, ये आपको समझ में आ जाना चाहिए। ठीक है, तो वो क्वेश्चन पे आ जाए। यस, मैं इसकी बात ही नहीं करूँगा, मुझे सिर्फ इस क्वेश्चन के लिए काम करना। क्वेश्चन नंबर 47 आज की क्लास का लास्ट क्वेश्चन रहेगा। सर टोटल मिलाकर 3 पार्ट में करने वाले थे, ये दूसरा पार्ट खत्म हो रहा है, कल तीसरा पार्ट होगा, कल तीसरा, उससे ज्यादा मैं खींचूँगा नहीं फॉरेक्स। तीसरे पार्ट में खत्म हो जाएगा, जिसमें करेंसी एक्सपोजर होगा और कैंसिलेशन होगा, मेन वही है, बाकी और कुछ नहीं है उसमें। भले ही वो थोड़ी सी लंबी क्लास जा सकती है, 3 घंटे की क्लास जा सकती है, पर कल लास्ट क्लास रहेगी फॉरेक्स। फोकस करें इस क्वेश्चन में। इस क्वेश्चन को मैं छुड़वाने का दिल किया था कि छोड़ो जी, पर कर, कर लेते हैं भाई, एग्जाम में आया हुआ। सुनो, हद तो तब होती है जब आरटीपी में भी डला था और एग्जाम में भी आया था। हालाँकि एग्जाम में पहले आया, आरटीपी में बाद में डला, पर डला है तो करने में क्या दिक्कत। हिम्मत दिखाए, लास्ट क्वेश्चन है, हिम्मत दिखा देते हैं। संडे है, आप भी इंजॉय करो, मैं भी संडे को रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ आपके लिए, थोड़ा तो चलो छोड़ो। देखा, यूएस इन्वेस्टर इन्वेस्ट करना चाहता, भाई सुनो सुनो, यूएस, यूएस का जो इन्वेस्टर है वो इन्वेस्ट करना चाहता है सेंसेक्स, मतलब सर यूएस का इन्वेस्टर इंडिया में इन्वेस्ट कर रहा है, हाँ, मतलब उसके पास सर डॉलर होगा, हाँ उसके पास डॉलर है, तो भैया इंडिया, इंडिया में तो रुपया चलता, तो रुपया में कन्वर्ट करवा ले वो। फॉर ए पीरियड ऑफ कितने पीरियड के लिए, 1 year, the relevant information is given below. Investment करना है डॉलर का, 20 लाख डॉलर, तो आज खरीदेगा, एक साल पहले इन्वेस्टमेंट किया, एक साल पहले स्पॉट रेट 1, एक साल पहले इन्वेस्टमेंट किया है, ठीक है, ठीक है सर, तो पास्ट टेंस की बात, तो ठीक है, एक साल पहले इन्वेस्टमेंट किया है, तो बताओ 20 लाख डॉलर उसने इन्वेस्ट किया, तो 20 लाख डॉलर को सबसे पहले रुपया में कन्वर्ट किया होगा, यस, मक-, मतलब बैंक ने डॉलर खरीदा होगा, खरीदा होगा तो इस रेट पे खरीदा।
एक बार देखिए कितना रुपया लगाया होगा सर, 20 लाख किसमें लगाया, सेंसेक्स में। और आगे पढ़ लेता हूँ, ये आज का रेट है, आज का सेंसेक्स एक साल पहले कितना था, ये एक साल बाद बढ़ गया, तो उसने जो पैसा लगाया उसका यूनिटरी मेथड से कर लेंगे, उससे ज्यादा मिलेगा, और जो रुपया मिलेगा उसको वापस किस रेट पे कन्वर्ट करवा देंगे, आज के रेट से कन्वर्ट करा देंगे। कोई दिक्कत है कि कोई दिक्कत? सेंसेक्स नाउ और इन्फ्लेशन यूएस और इंडिया में दे रखा है, ये क्यों दे रखा है ये मुझे नहीं मालूम। मैं आगे बढ़ूं या सर आगे बढ़े। Compute the nominal rate of return to the US. भाई यूएस वाले पर्सन ने कितना परसेंटेज कमाया, और वो जो निकलता है वो नॉमिनल ही निकलता है, उसमें इन्फ्लेशन और इन्फ्लेशन सब जुड़ा होता है। पहली बात कि 20 लाख डॉलर को इस रेट से कन्वर्ट कराएँगे, 20 लाख इंटू forty five point forty two point five zero, तो सर इतना आ गया। जब इतने पैसों में सेंसेक्स लिया तो उस समय वैल्यू क्या था, 3256, चेक करें 3256 हो कितना गया, 3756, तो इतना रुपया हो गया। अब इसके बदले में वो रुपया देगा, बदले में डॉलर खरीदेगा, बैंक डॉलर बेचेगा 43.90 के हिसाब से, तो इतना डॉलर आ गया, इतना आया, ये 20 लाख है, इतना लगाया था तो परसेंटेज में 11.94% यूएस के इन्वेस्टर ने कमाया। इसी जो कमाया इसमें सब जुड़ा होता है, इसी को बोलते हैं, इसी को बोला जाता है नॉमिनल रिटर्न, कितना परसेंटेज कमाया। कोई दिक्कत है? कोई दिक्कत पॉइंट नंबर 1 में कोई दिक्कत नहीं। Point number 2, compute the real depreciation और एप्रिसिएशन ऑफ रुपीज। ये एक समस्या है बस, 3 और 4 में कुछ नहीं है, पॉइंट नंबर 2 में दिक्कत है। एप्रिसिएशन मतलब सब प्रीमियम या डिस्काउंट मांग रहा है, हाँ प्रीमियम या डिस्काउंट मांग रहा है, पर नॉमिनल नहीं, रियल मांग रहा है, सिर्फ रियल। सर ये जो निकला ना, हमें क्या लेना, हमें बिड रेट और, अ, सॉरी फॉरवर्ड रेट और स्पॉट रेट के बीच का डिफरेंस निकालना पड़ेगा। यस डिफरेंस निकालना पड़ेगा, पर इसका जो बढ़ा होगा या कम हुआ होगा वो किसकी वजह से हुआ होगा, इन्फ्लेशन की वजह से भी हुआ होगा। पर इन्फ्लेशन को हटा के बात करो। अब आराम से सुनना बच्चों, बस 2 मिनट चाहिए, बिल्कुल इतना आराम से सुनना। मैं कह रहा हूं ये कब का रेट है सर, ये पहले का रेट है 42.50, ये पहले का रेट है। और ये कब का रेट है सर, ये आज का रेट है 43.85। मैं बिट की बात कर रहा हूं, आस्क की भी कर लेना, कोई दिक्कत ठीक है सर। और यहाँ क्या आता है 1 प्लस आई, और यहाँ भी क्या आता है 1 प्लस आई, ठीक है। यहाँ जो 1 प्लस आई आता है वो रुपया का आएगा। और रुपया का वन प्लस आई क्या है सर? रुपया का वन प्लस आई कहाँ गया? नौ परसेंट, वन पॉइंट जीरो नाइन, और यहाँ क्या आ गया? वन पॉइंट जीरो फाइव। कोई दिक्कत है क्या? कोई दिक्कत। तो सर ये जो रेट आया है ये, ये किस किस की वजह से है? ये इन्फ्लेशन की वजह से भी है। हमें बिना इन्फ्लेशन के चाहिए। तो अगर मैं कहता हूं यहां जो रेट है यहां मैं इसको एक्स कर लेता हूं और ये, ये निकालता हूं ये, तो ये जो आएगा ये क्या आएगा? ये इन्फ्लेशन हटा के रेट आएगा, इन्फ्लेशन हटा के। ये, ये नहीं आने वाला है। इसमें से इन्फ्लेशन, सिर्फ इन्फ्ले-, इन्फ्लेशन है ना, इन्फ्लेशन, इन्फ्लेशन को हटा देता हूं, सिर्फ इन्फ्लेशन को हटाता हूं, तो जो रेट आएगा ना, जो रेट, वो इन्फ्लेशन हटा के आएगा। एक बार करके देखिए इसको सॉल्व, इसको सॉल्व करके देखा तो इन्फ्लेशन हटा कर आया, ये स्पॉट रेट है, वो आया 42.24, ये एक्स आ गया 42.24। अब मैं बोल सकता हूं पहले क्या रेट था डॉलर का 42.50, अभी क्या रेट है 42.24 है अभी। अभी ये नहीं है, इसमें से इन्फ्लेशन हटाने के बाद ये वाला रेट है। अब रियल वाली बात, अब बताओ रियल एप्रिसिएशन हो रहा है कि डेप्रिसिएशन? इसका मतलब मैंने सिर्फ इन्फ्लेशन हटाया है। तो अब एप्रिसिएशन डेप्रिसिएशन किस में पूछा है? रुपीस में। तो हमारा फॉर्मूला वैसे तो होता है F minus S divided by S, लेकिन अब होगा S minus F divided by F, उल्टा फॉर्मूला होगा, ठीक है। और वही मैंने किया होगा, ये लगाया फॉर्मूला और इससे आंसर आ गया मेरा 0.61% प्रीमियम इन रुपीस। इसका निकाला बिट का, आईसीएआई ने सिर्फ बिट का निकाल कर छोड़ दिया है, मैंने एक्स्ट्रा करवा दिया, मैंने आस्क का भी निकाला है। वैसे आपको निकालना निकालो, नहीं निकालना तो आप इसको कट कर सकते हो, आईसीएआई ने यहीं खत्म कर, ठीक है जी। अगला क्या मांग रहा, point number two, point number two ही इंपॉर्टेंट था, पॉइंट नंबर थ्री और फोर में कुछ नहीं है। What should be the exchange rate if relevant purchasing power parity hold. Purchasing power parity के हिसाब से आपको क्या निकालना, आपको, अ, एक्सचेंज रेट निकालना है, तो ठीक है स्पॉट रेट से काम करना। पहले का रेट ये परचेसिंग पावर पैरिटी के हिसाब से आ गया 44.12, परचेसिंग पावर पैरिटी आपको आता है, ठीक है। फिर क्या है, रियल रेट ऑफ रिटर्न निकालना, ये इंपॉर्टेंट है। रियल रेट ऑफ रिटर्न किसके लिए, सेंसेक्स फॉर इंडियन इन्वेस्टर। अब समझो, अब बात हो रही है इंडियन इन्वेस्टर, तो इन इंडियन इन्वेस्टर को कोई करेंसी फ्लक्चुएशन का तो इश्यू है ही नहीं है। तो सोचो उसने लगाया था इतना, आया इतना, तो परसेंटेज निकालोगे और जो परसेंटेज निकाला होगा वो कौन सा आ गया, ये जो परसेंटेज निकला होगा इसको क्या बोलते हैं हम लोग, नॉमिनल। इसमें से इंडिया का इन्फ्लेशन हटाना, हटाना मतलब माइनस नहीं होगा, हटाना मतलब डिवाइड होगा, और डिवाइड होने के बाद जो आया उसको क्या बोलते हैं, रियल रिटर्न।
ये क्वेश्चन इंटरनेशनल फिशर इफेक्ट का है ही नहीं है, ये क्वेश्चन है नॉमिनल और रियल समझाने का, ठीक है। ठीक है सर, थोड़ा सा बहुत ज़्यादा समझा नहीं पा रहा हूँ मैं, पर टाइम कम है इसी वजह से। तो अभी आज की क्लास क्योंकि संडे है, मेरा स्टाफ भी नहीं, मैं अकेला हूँ जो यहाँ रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ, तो आज की क्लास मैं ओवर कर रहा हूँ। अ, कल फॉरेक्स ख़त्म हो जाएगा, चाहे कितनी भी लंबी क्लासेस जाएगी, तीन घंटे से ज़्यादा नहीं जाएगी, कोशिश ये रहेगी तीन चार, तीन साढ़े तीन घंटे में ख़त्म हो जाए। एक एक क्वेश्चन मेन जो है वो करेंसी, फ्यूचर करेंसी ऑप्शन है और मनी मार्केट है, बस। एक कैंसिलेशन है तो कैंसिलेशन तो जल्दी ख़त्म हो जाता है, इतना ही है, इतना ख़त्म कर लेंगे। कल फॉरेक्स ख़त्म होगा, उसके बाद कल डिसाइड करूंगा कि अगर मुझे रिवीजन डालना है कि नहीं डालना, कि कौन सा डालना है, ठीक है। तो आपका जो मुझसे, अ, आप मुझसे जो चाह रहे थे कि सर फॉरेक्स होना चाहिए, वो फॉरेक्स में कल ख़त्म कर दूंगा, मेरी ड्यूटी ख़त्म हो जाएगी, उसके बाद फिर डिसाइड करेंगे हम लोग कल, कल जब डलेगा तो कल आप बताइएगा कि कौन सा डालना है। Thank you so much, bye bye.